नोटू ही नोटू टपा टप टपा टप टपा टप टपा टप नोटू ही नोटू टपा टप मेरा भाई टपा टप मेरा भाई नोटू ही नोटू टपा टप टपा टप टपा टप टपा टप नोटू ही नोटू टपा टप मेरा भाई टपा टप मेरा भाई।
एक हरामी था सतोशी नाकामोटो जिसने बीटीसी बनाई, उसकी माँ को सलाम ठोको। खत्म हुए सारे इससे बैंकिंग के पंगे, न मार्कअप न चेक होते बाउंसिंग के मसले। अब कारोबार छोड़ो, पैसा crypto में डालो, उससे फिर ट्रेडिंग चला लो, माइनिंग की रिगे लगा लो, और फिर तुम जितना गुड़ डालो कॉइन की वर्थ बढ़ा लो। जब अय्याशी करनी हो तो कॉइन एक्सचेंज करा लो। मैंने लिया रिस्क क्योंकि मेरे साथ मेरी अकल है, जो देखता है ख्वाब तू मेरे लिए असल है। चबा चबा के थूका है उन सभी लोगों को जो कहते थे जानी मेरी बात मान बबल। इस गेम में तो वही मेरे भाई आगे बढ़ेगा, लॉस के वक्त भी जो इसे होल्ड करेगा। 2017 की मार्केट को याद कर, इस वक्त का डिप उस वक्त का बुल था।
नोटू ही नोटू टपा टप टपा टप टपा टप टपा टप नोटू ही नोटू टपा टप मेरा भाई टपा टप मेरा भाई नोटू ही नोटू टपा टप टपा टप टपा टप टपा टप नोटू ही नोटू टपा टप मेरा भाई टपा टप मेरा भाई।
अस्सलाम उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, खैरियत से चल रहा है सब कुछ। क्या हो रहा है लाइफ में भाईजान? अभी जो है मैं आ, बात करने आया हूँ क्योंकि आज है जी फोर्थ मई, जहाँ मैं हूँ अमेरिका में। खान बंगश ने भी अभी सपोर्टर पे क्लिक किया है। जो जो सपोर्टर पे क्लिक करता जा रहा है वो हमारा जो एक्सक्लूसिव crypto एनएफटी और crypto की दुनिया में आ, कैसे आप पैसे कमा सकते हैं और आ, किस तरीके से आप पैसे कमाने की तरफ आ सकते हैं। फेसबुक पे जहाँ देख रहे हैं, सब्सक्राइब पे भी जो क्लिक करेगा, अभी हम ट्रांसमिशन को बाकायदा शुरू करते हैं, आपको बताते हैं। वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम, आपके कमेंट्स भी पढ़ेंगे। यूट्यूब, फेसबुक, हर जगह हम लोग हर जगह लाइव हैं। इंस्टा वालों कैसे हो, ईद कैसी गुजर रही है बताते जाएं। अभी बड़ी अहम चीज़ें मैं आपको बताने लगा हूँ। इंस्टा वालों हर एक को टैग करते जाओ, लाइक पे आप करते जाओ। यूट्यूब वालों कैसे हो आप लोग, ओए होए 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 कमेंट तो देखो, ओए होए सारे कमेंट टपा टप टपा टप टपा, लाइक करते जाएं, लाइक करते जाएं। ख्वाजा जावेद ने अभी भी ज्वाइन किया है मेरे भाई, जो जो भी ज्वाइन करता जा रहा है उसके स्क्रीन पे नाम आता जा रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते थे कि पहले नहीं होता था इस तरह, अब हमने क्या किया है। तो फेसबुक पे भाई यहाँ पर आप जाएंगे, ठीक है, यहाँ जाके सब्सक्राइब लिखा होगा, इस पर क्लिक करना है। जहाँ यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर पे जहाँ भी आप वीडियो देख रहे हैं वहाँ पर देखें लिखा है waqar zaka का Group join Karney k liye यहाँ क्लिक करें। आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो आप बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। और कैसे हैं आप लोग, कौन कौन कहाँ कहाँ से देख रहा है, ज़रा हम यहाँ देख लें ऐसी बातचीत के लिए। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। जुनैद अकरम के नाम से मजबूर है इसलिए इमरान खान से मीटिंग है क्या? वकार भाई अर्निंग कैसे करूं? पहले आपने जहाँ सब देखें ये ऊपर सब सब लोग ज्वाइन करते जा रहे हैं ना, ये आप ज्वाइन करते जाएं सबसे पहले तो सबसे पहले तो आप यहाँ ज्वाइन करते जाएं और फिर जो है उसके बाद हम देखते हैं। बहुत अच्छी जा रही है ईद, कहाँ का ईद मना रहे हैं बताएं। यूट्यूब वालों प्यार दिखा दो जी। यूट्यूब वालों क्या बोल रहे हैं, ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक, हैदराबाद से ईद मुबारक, हैदराबाद से ईद मुबारक मुबारक। इसी तरह जो हमें देख रहे हैं इस वक्त ट्विटर पे, ये सारी टेस्टिंग हम कर रहे हैं ताकि हम अपने लाइव को जब ज़्यादा करेंगे crypto ट्रेडिंग के लिए तो डिलेज को हम ज़रा कम से कम कर सकें। तो जी ट्विटर पे जितने लोग देख रहे हैं ट्विटर पे आ जाए ज़रा, ट्विटर पे आके इसको रीट्वीट करते जाएंगे। आज बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई है। अच्छा जी देखें, पूछ रहे हैं, अच्छा तो सवाल देख ज़रा इसका सवाल। FOMC ने फाइनल फैसला किया है, दिया है, मार्केट मजीद पंप होगी या डंप होगी? कितना कोई ढक्कन चुतियापे की बातें करते हैं माजरत के साथ। ये देखो ना, पाकिस्तान में फाइनेंशियल एजुकेशन कितनी जीरो है। सिर्फ मैंने बताया था F O F O M C की, यानी फेडरल रिजर्व की आज मीटिंग होगी, उसके अंदर कोई फैसला आएगा इंटरेस्ट रेट का। कह रहा है उन्होंने फैसला कर लिया कि मार्केट डंप होगी पंप होगी, ये कभी नहीं बना सकता पैसा, गारंटी है भाई। आ, भाई जी क्या प्रोडिक्शन अपडेट है? फोर्टी के से वापस कमाल हो गया। बस सर देख लें, ये हर ग्रुप में हमने प्रेडिक्शन तो देते थे, लेकिन सिर्फ अकल वालों को समझ आती है, नसीब वालों को समझ आती है, जिनको अल्लाह चाहता है कि ये आ, पैसे बनाए। मोहम्मद सावल ने भी ऐड कर लिया जी। आ, देखें अब ये जैसे फयाज अख्तर भाई हैं, आज हमने FOMC की मीटिंग से पहले एक चार्ट बना के डाला कि bitcoin एक फेक आउट लेगा, एकदम FOMC के बाद देगा और फिर वहां से वापस आएगा। अब उसको जो है कुछ जो किस्मत वाले उन्होंने देख लिया, और ये सब होता है दस डॉलर वाले ग्रुप में, जहां फेसबुक पे देख रहे हो वीडियो, अपने बच्चों को, माँ बहन बेटियों को, सबको ज्वाइन करवाओ ताकि घर से बैठ के वो पैसे कमाने के काबिल हों। आप इंटरनेट की दुनिया में प्रॉपर्टी डीलर कैसे बन सकते हैं, मेटावर्स की जमीनें बेचकर आप कैसे कमा सकते हैं, पैसों की जरूरत ही नहीं है, सिर्फ सीखना है। जी भाई फयाज भाई ने रीड कर लिया। फयाज भाई आप नसीब वाले हैं जो आपको समझ आया है। आ, मैं ट्विटर पे सारे कमेंट पढ़ रहा हूँ, तो ट्विटर पे आ जाइए। अली रहमान कह रहे हैं वकार भाई आपसे रिक्वेस्ट की थी ग्रुप से निकाल निकल जाने की, उस पर अमल नहीं हुआ। अब ये पूछना है कि दोबारा से फीस जमा कर जानू, हम नहीं निकालते। आप जब सब्सक्राइब पे क्लिक करते हैं तो आप कोई ना कोई चालाकी करते हैं, या तो आपकी फेसबुक की प्रोफाइल ठीक नहीं होती, या आप अपने जो पेमेंट करते हैं इजी पैसा यूफोन, उससे पेमेंट थ्रू नहीं होती, तो फेसबुक निकालता है, फेसबुक निकालता है, हम नहीं निकालते मेरे भाई। अच्छा जी, ब्रदर काइंडली टेन अप के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करें, it will make you PM of Pakistan. देख बात देख इसकी, पहले तो लिखना सीख ले, कंसंट्रेट कंसंट्रेट करें। ये लोग ज्वाइन करते जा रहे हैं, हमने यहाँ वो कर दिया, सारे लोग जो ज्वाइन कर रहे हैं उस पर क्लिक करते जा रहे हैं। अच्छा इसी तरह जी हमारे पास ट्विटर पे जो लोग रीट्वीट करते जा रहे हैं उन पे आते हैं हम लोग। टपा टप मेरा भाई, टपा टप टपा टप टप। आज हम अभी बात करते हैं ना कि अभी मार्केट पंप करेगी डंप करेगी, आज बहुत अहम दिन है, बहुत अहम दिन है। साउथ अफ्रीका से इरफान भाई देख रहे हैं जी जी। तो हम ट्विटर पे जरा चेक करें कि ट्विटर देखो हम चेक करें ट्विटर स्पेस पे अगर ट्रेडिंग कराते हैं ना तो गॉडजिला ट्रेडिंग कैसी। गॉडजिला ट्रेडिंग सिर्फ इसलिए रुकी हुई है मेरे भाई कि फेसबुक का डिले अब वो थोड़ा कम हो गया है। जैसे ही ये डिले सेट होगा हम टपा टप ग्रुप में गॉडजिला ट्रेडिंग कराएंगे। भाई मैं जब यहाँ करा सकता हूँ, मुझे ग्रुप में क्यों नहीं करानी? लेकिन ग्रुप में कराने से मसला ही होगा, डिले आ रहा होगा, किसी का इंटरनेट गाँव देहात में चल रहा होगा, डिले में उसे सिग्नल मिलेगा, तो इतनी तेज़ी से हम ट्रेडिंग कर नहीं सकेंगे। तो ज़रा वो सेटिंग हो जाए सारी, फिर देखें। ये सना उमर ने दिया दो दो हज़ार दिया करें, ये दो सेंट क्या होते हैं मेरी बहन। तो जी और हमारे पास अभी यहाँ पर कमेंट में जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़र्रुख भाई कैसे हैं सर? माशाल्लाह पिक्चर भी ज़बरदस्त लगाई हुई आपने खैबर पख्तूनख्वा से। आ, और हमारे पास यहाँ पर आ, आ जाए कंसंट्रेट कंसंट्रेट करें जी। तो इस वक्त हमें जो लोग फेसबुक पे देख रहे हैं ज़रा उनके कमेंट हो जाए। ज़बरदस्त वकार भाई, वकार भाई पचास डॉलर से स्टार्ट बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन पैसे नहीं लगाने। देखो भाई डार्क वेब के मुकाबले तक अगर जाना है ना आपने, देखो डार्क वेब के वो मुकाबले तक जाना है तो सबसे पहले सीखना है। सीखे बगैर तो मेरे भाई नहीं हो सकता, सीखे बगैर नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता। और कमेंट सेक्शन में कोई बंदा अगर डालता है ना, वो crypto ट्रेडिंग करा सकता है, आपको बता सकता है। प्लीज़ खुदा के वास्ते बिलीव मत करना, एक नंबर के स्कैमर हैं। और भाई जो बंदा यहाँ के अपनी बात लिख रहा है उससे पूछो कभी ज़िंदगी में तूने खुद पैसे बनाए हैं, तूने कभी खुद कुछ किया है। आजम भाई ने ज्वाइन कर लिया भाई, आजम भाई ने ज्वाइन कर लिया। तो चैट हम खोलते हैं ज़रा यहाँ और चैट देखते हैं, चैट में क्या चल रहा है। डिंग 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 बंद कर देते हैं। शाह रसूल ने ज्वाइन किया है, आज हमने सामने कर दिया भाई, सामने सामने। तो जितने लोग देख रहे हैं ट्रांसमिशन को शेयर करते जाएं ताकि हम फिर अपना करतब दिखाएं। अच्छा भाई, तो जहाँ वीडियो देख रहे हैं, जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, you phone America, India, Bangladesh, जहाँ से भी आप ज्वाइन करेंगे, फ़ौरन जैसे ही ज्वाइन करेंगे आपका नाम स्क्रीन पर आएगा। और ग्रुप में आपने आराम से रहना, पैसा नहीं लगाना, पैसा नहीं लगाना, पैसा लगाओगे तो काम ख़राब हो जाएगा। अच्छा ज़रा मेरी आपने बात अब और सुननी है। KUCOIN पे जो ईदी जो है वो सात आठ मिनट तक आपके वॉलेट में नज़र आनी चाहिए। और अगर आपने सही टाइम पे ज्वाइन किया है, सही तरह के वाई सी किया है, अभी भी आप ज्वाइन कर सकते हैं KUCOIN को। और इसी के साथ हम आगे अगर बढ़ते हैं तो आज देखो, अब इसको आसान लफ्ज़ों में समझो। अमेरिका में, ये उनके लिए बता रहा हूँ जो इकोनॉमिस्ट नहीं है, और बिल्कुल बहुत अहम बात बता रहा हूँ, गौर से सुन लो। इंस्टाग्राम वालों टपाटप शेयर करते जाओ जरा। अच्छा जी, अब किस तरह आपके पैसे बनने चाहिए, ठीक है, कैसे आपके पैसे बनने चाहिए, कैसे आपके पैसे बनेंगे, वो मैं अभी आपको बता रहा हूँ, पहले समझ लो, ठीक है। फेडरल रिजर्व, आसान लफ्ज़ों में समझो, अमेरिका में अभी दो तीन घंटे पहले एक मीटिंग हुई है जो दुनिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अंदर ये डिसाइड होना था कि इंटरेस्ट रेट क्या रख रहे हैं, ठीक है, यानी आप जब बैंक से उधार लेते हैं अमेरिका में तो आपको इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा। अगर वो इंटरेस्ट रेट कम होता है, लोग ज़्यादा पैसा लेते हैं, ज़्यादा पैसा लेते हैं तो स्टॉक crypto में लगाते हैं। लेकिन अगर वो इंटरेस्ट रेट बहुत बढ़ता जाए तो पैसे उधार लेना मुश्किल हो जाता है, तो लोग स्टॉक crypto में इतना पैसा नहीं लगाते। लेकिन हुआ ये है कि वो जो पॉइंट्स हैं वो पहले आ रहा था कि शायद ये सेवेंटी फाइव पॉइंट तक ले जाने की कोशिश करेंगे, फिर सेवेंटी पॉइंट फाइव बेस पॉइंट जो है, आसान लफ्ज़ों में समझो कि उतना ऊपर नहीं उन्होंने किया, उतने इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाए जितने एक्सपेक्टेड थे, तो इसलिए थोड़ी सी मार्केट ने रिलीफ ली है और मार्केट आगे से सांस ले रही है। लेकिन ये फोर्टी थाउजेंड से bitcoin ने ये एक फेक आउट बनाने की भी कोशिश हो सकती है। तो ये ज़्यादा ध्यान में रखना है कि यहाँ से bitcoin जो है, जो अभी बिल्कुल लहकता हुआ जा रहा है, ये एकदम बहकता हुआ नीचे भी आ सकता है। सो पॉइंट ये कि ये वाला वो पोर्शन था जहाँ से आ, मीटिंग शुरू हुई और उसमें जैसे ही अनाउंस हुआ कि इंटरेस्ट रेट इतने नहीं बढ़ रहे तो उसने हल्का सा पंप लिया। हमने ग्रुप के अंदर दो चार्ट डाल दिए थे कि फेक आउट कहाँ से हो सकता है। अब अब अगर आपने सीखा हुआ है काम तो आपको पता होगा फेक आउट कहाँ से होना था। अच्छा दूसरी चीज़ ये है कि ये बात समझ आ गई। अब ग्लोबली इस चीज़ को समझो। समझने की बात यह है कि अगर आप ज़िंदगी में पैसा बनाना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि यूएस की इकोनॉमी दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी है। इस इकोनॉमी में जो फैसले लिए जा रहे हैं वो आपके इन्वेस्टमेंट प्लान्स पे बहुत इफेक्ट करती है। चाहे आप स्टॉक में कर रहे हैं, चाहे आप बॉन्ड्स खरीद रहे हैं, चाहे आप पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज में काम कर रहे हैं, चाहे आप नैसडेक में कर रहे हैं, एस पी जोन्स में कर रहे हैं, जहाँ भी आप कर रहे हैं या crypto में कर रहे हैं, तो आपकी नज़रें जो है ज़्यादा कहाँ होनी चाहिए वो मैं भी आपको बता रहा हूँ कुछ चीज़ें। सबसे पहले जी आपने इस चीज़ को जहन में रखना है कि डॉलर इंडेक्स रेट है, ठीक है, ये जो स्टॉक मार्केट थोड़े अरसे पहले इतनी गिरी है ना, धड़म crypto मार्केट गिरी है, क्यों? क्योंकि बहुत अरसे बाद डॉलर का जो इंडेक्स रेट है वो ऊपर जा रहा है, यानी डॉलर की, यूएस डॉलर की वैल्यू ऊपर जा रही थी, ठीक है। ये देखिए मैं आपको चार्ट दिखा रहा हूँ, यहाँ से अगर आप देखना शुरू करें तो मैं फर्स्ट जून ट्वेंटी वन की बात कर रहा हूँ, ठीक है, नीचे था बिल्कुल डॉलर का। यूएस डॉलर का इंडेक्स रेट वर्ल्ड ओवर बढ़ रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि अमेरिका में लोग या ज़्यादातर ग्लोबली नहीं, अमेरिका की बात हो रही, सॉरी, तो जब कभी ये नज़र आता है इसका मतलब ये होता है कि दुनिया जो लोग हैं अमेरिका में वो अपना पैसा स्टॉक से निकाल रहे हैं, crypto से निकाल के डॉलर ख़रीद के रख रहे हैं। अब डॉलर ख़रीद के क्यों रख रहे हैं आपके ख्याल में, क्या वजह होगी, ज़रा बताएं ज़रा कमेंट सेक्शन में, इंस्टा वालों सारे देखें कितनी साइंस है। ये जहन में रखोगे तो सही मौके पे bitcoin स्टॉक में आप पैसा बना सकते हो। डॉलर इंडेक्स बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है ज़रा बताएं मुझे आप लोग, जितने लोग देख रहे हैं ज़रा बताना शुरू करें, बताएं। सर डार्क वेब चला के दिखा दें। डार्क वेब क्या बहन झुंझुना है जो चला के दिखा दें। गौहर नजम कह रहे हैं कि मेरी अम्मी बड़वी, अल्लाह अल्लाह, अपनी अम्मी के बारे में ऐसी बातें। फरहान अली कह रहे हैं ये ठीक है, अभी आप बताएं यहाँ ये जो मैंने अभी आपको बताया इसके बारे में फ़ौरन बताएं। अच्छा यूट्यूब पे देखते हैं कोई अकलमंदी वाला कमेंट आ रहा है। What about block coin, what about block coin, ये देख कह रहे हैं गांडू एक्सप्रेस, कि क्या नाम रखे हुए हैं गांडू एक्सप्रेस। सर कौन सा लॉन्ग बीटीसी बाई, ये सारे फ्लॉप हैं, ये सारे जितने लोग ऐसी बातें करते हैं ना, 41 तक जाएगा then return 34 पे आ जाएगा। What about block coin, अबे तेरे बाप का कॉइन है, मुझे क्या पता कौन सा कॉइन है। सारी कितनी अहम, अहम बात हो रही है, डॉलर की value, the interest rate is increasing, dollar नहीं इतना थोड़ी बड़ा interest rate, fifty point, fifty base point बढ़ा है यार, सिर्फ फिफ्टी बेस पॉइंट बढ़ा है। सर कौन सा लॉन्ग bitcoin बाय और सेल करना है? अच्छा ऐसे लोग हमेशा नाकाम रहेंगे, कभी ज़िंदगी में ये कामयाब नहीं हो सकते, जिनका सवाल सवाल ही गलत है। High inflation, Ukraine Russia war, नया ये बिल्कुल सही बात है, यूक्रेन रशिया वॉर भी बाकी, लेकिन एक और चीज़ ये है कि देखो ज़रा मैं फेसबुक पे देखूँ कोई अकलमंदी वाला कमेंट आया है वहाँ पे, आए देखें।
यहाँ पर डॉलर रिजर्व बढ़ाने के लिए। अच्छा जी वकार सर, आ, क्या आप ए एक्स पी कॉइन पे थोड़ी सी नज़र डाल सकते हैं? नीड गाइडेंस। आप हमेशा ज़िंदगी में नाकाम रहेंगे क्योंकि आपका सवाल करने का अंदाज़ गलत है और crypto में ऐसे लोग हमेशा नाकाम रहते हैं, आपको कुछ भी नहीं पता। माजरत के साथ आप नहीं कुछ भी कर सकते, इसमें सवाल ही गलत है। अच्छा जी, जी बताइए सर, आ, किसको डॉलर, डॉलर बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है डॉलर, डॉलर का इंडेक्स रेट क्यों बढ़ रहा है? Due to pump in dollar people convert asset to trade in future. नहीं तो डॉलर बढ़ रहा है ना मेरी जान, dollar. Four month anniversary in group, हलाट फैजान मेरा भाई टपाटप। डॉलर का रेट हाई जाएगा, जा तो रहा है, क्यों जा रहा है ये, यही तो, ये समझोगे तो फिर पता होगा ना कि नैस्डैक में पैसे लगाने, crypto में लगाने, लगाने का है। गॉडजिला की ऑडियो में करवा दे, जानू कर रहे हैं टेस्ट। गॉडजिला भी सवाल हो रहा है उस पर तवज्जो दे दे, तवज्जो नहीं देगा तो बस खत्म है तू। डॉलर का स्टेबल रखे हैं इकोनॉमी को, because of China ने बीटीसी बैन किया। अबे चाइना ने बीटीसी बैन किया, क्या पागल है? <laughs> फनी। टेक्सेस की वजह से most investor are in cash, they are not investing. Good, लेकिन क्यों नहीं कर रहे? देखो बेसिकली इसलिए कि सिचुएशन इतनी अनसर्टन है कि लोग कह रहे हैं कि यार नैस्डैक में भी पैसे हम क्यों रखें, हम crypto में भी क्यों रखें, हम डॉलर में रखते हैं भाई, क्योंकि बाकी दुनिया में सिचुएशन इतनी अनसर्टन चल रही है कि प्रॉब्लम हो रही है। देख कह रहे हैं बैंकिंग सिस्टम कोलैप्स हो रहा है इसलिए डॉलर। अबे बैंक में ही तो रखे हुए हैं डॉलर, बैंक में ही तो रखे हुए हैं जी। Recession की वजह से, बिल्कुल Recession अब कितनी हद तक आने का इम्कान है ये बहुत समझना आपके लिए जरूरी है। चाहे आप पाकिस्तान में शिकारपुर में रहते हैं, चाहे आप चाइना में रहते हैं, चाहे आप युगांडा में रहते हैं, चाहे आप कहीं भी रहते हैं, आप इंस्टा के ऊपर बच्चियां सेट कर रहे हैं, आप फेसबुक पर जाके फेक आईडी लड़कियों की बना के किसी को मैसेज कर रहे हैं, इन तमाम चीज़ों को छोड़कर फोकस होना चाहिए कि डॉलर का इंडेक्स रेट ऊपर जा रहा है। आज फेडरल रिजर्व ने जो कहा है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे, जीडीपी का चक्कर क्या है ये नहीं समझोगे तो मेरी जान तुम लोग कभी मिलियनेयर नहीं बन सकते। तुम एक हल्के फुल्के पैसे कमाओगे और कुछ भी नहीं है। आ, डॉलर फे-, फेडरल रिजर्व की वजह से थोड़ी डॉलर तो पिछले महीनों से ऊपर जा रहा है, अभी थोड़ी ऊपर गया है। डॉलर इकोनॉमी में होता है Recession की वजह से। ओके चलो, I am getting some good answers. अब मैं आता हूँ आपके पास। ओके, सबसे पहले इस चीज़ को देखिए, ये बहुत अहम चीज़ है पाकिस्तानियों, मेरे प्यारे पाकिस्तानियों ज़रा गौर करें। हम्म। मुजम्मिल अब्बास ने ज्वाइन किया है, बिकम सपोर्टर पे जो क्लिक कर रहा है। अच्छा देखो, जो पहला क्वार्टर गुजरा है ना अभी, उसमें जो यूएस का जीडीपी है वो माइनस में गया है। हालांकि सबको लग रहा था, जो हम भी, अ, crypto या उसकी प्रोडिक्शन कर रहे होते हैं वो भी इसको देख रहे होते हैं कि यार ये किस तरह, अ, चल रहा होगा, क्योंकि जीडीपी क्या होता है, जीडीपी अमेरिका का 1.4% गिरा इस दफ़ा पहले क्वार्टर में, हालांकि सबको लग रहा था 1% ऊपर जाएगा। ये जो गिरा है इसका रीज़न क्या है?
इसका रीज़न ये है। अच्छा चलो मेरे रीज़न देखें कितने लोगों को पता है। भाई अमेरिका का जीडीपी एक परसेंट बढ़ना चाहिए था, उन्होंने फोरकास्ट किया था एसपी जोन्स वालों ने और बाकी ब्लैक रॉक और ऐसी जितनी कंपनीज हैं, उन्होंने कहा नहीं भाई इस दफ़ा ऊपर जाएगा, एक परसेंट ग्रोथ होगी, वन पॉइंट फोर परसेंट डिक्लाइन आ गया। ये डिक्लाइन क्यों आया जीडीपी में यूएसए की, और यूएसए को हम क्यों कंसिडर कर रहे हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी है, तो भाई इस पर नजर रखेंगे, अगर ये कुछ आगे पीछे डामाडोल होगी तो हम तो पाकिस्तान बिल्कुल यूं लड़खड़ा जाएंगे। तो मेरे भाइयों जीडीपी क्यों गिरने लगा इसका? हाँ इंस्टा फैमिली बताओ। I love you, I love you too, लेकिन भाईजान सवाल वो है ना, सवाल का जवाब तो दे दें, सवाल का जवाब दे दें। मैं देखना चाहता हूँ कितने हैं। ड्यू टू कोविड कह रहे हैं शाहजेब पमर कह रहे हैं कि अच्छा ठीक है आपका ये सीन है, ओके ओके ओके। वॉर में भी, वॉर में भी due to Covid Ukraine war. अरे भाई डॉलर का इंडेक्स जो गिर रहा है उसकी जीडीपी में क्या चीजें देखनी होती है बताओ। मैं सबको जबरदस्ती सिखा के छोड़ूंगा ये चीज, क्योंकि जब तक तुम ये, ये नहीं सीखोगे तब तक मुल्क में तो कोई तरक्की नहीं हो सकती। नौजवान नस्ल सिर्फ बच्ची साइमा के चक्कर में लगी हुई, साइमा फंस जाए किसी तरह, साइमा को मैं किसी तरह कमरे में ले जाऊं, साइमा को साइड में ले जाऊं, जो बात करो उसके अंदर जीरो नील बटा नील पता होता है इनको। जीडीपी भाईजान देखो मेरे प्यारे बच्चों, क्यों गिरी है GDP? GDP what is GDP, what is GDP? ठीक है भाई आसान, एक तो ये इंटरनेट अभी भी इतनी मुश्किल लैंग्वेज में लिख देते हैं कि आम बंदा समझ नहीं पाता। आसान लफ्जों में जीडीपी का मतलब ये समझो कि आपका मुल्क जो चीजें बनाता है वो एक्सपोर्ट करता है, यानी दूसरी दुनिया को बेचता है। वो जो एक्सपोर्ट है वो ज्यादा होनी चाहिए इंपोर्ट से, यानी आप जो चीजें अपने घर में बना रहे हैं वो आप बाहर बेच रहे हैं, यानी अमेरिका जो चीज़ें बनाता है वो यूरोप में यहाँ वहाँ जो बेचता है वो ज़्यादा होनी चाहिए एक्सपोर्ट और इंपोर्ट कम होनी चाहिए। लेकिन इस दफ़ा ये हुआ जिसकी वजह से जीडीपी इनका नीचे आया है कि जो एक्सपोर्ट है इनकी वो इतनी नहीं हुई, एक्सपोर्ट में कमी आ गई, मतलब जो अमेरिका चीज़ें बना के दुनिया को पेलता है वो कम हो गई और उसकी वजह से जो इनका जीडीपी है वो 1.4% नीचे आ गया। जो ओवरऑल इस दफ़ा अमेरिका का चक्कर है वो इसलिए भी हुआ है कि सप्लाई चेन के मसले हैं, ट्रांसपोर्टेशन के मसले हैं, यूक्रेन और रशिया के जो मसाइल चल रहे हैं, उसके अलावा चाइना जो है बीजिंग में ये बड़ी एक ख़तरनाक सिचुएशन चल रही है और जिसकी ये सारी बातें कंट्रीब्यूट कर रही है Recession पे। ठीक है, तो मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि चाइना में आज ही मैं देख रहा था कि बीजिंग में जो लॉकडाउन है वो बढ़ने लग गया है। चाइना बीजिंग लॉकडाउन देखो भाई, अब ये जो बीजिंग के अंदर हो रहा है ना सब कुछ, इस पे पाकिस्तानियों ख़ास नज़र रखो। ये जब बढ़ेगा तो हम पर भी आएगा। अगर चाइना खुदा ना खास्ता Recession में जाता है तो ग्वादर के ऊपर क्या असर पड़ेगा, बाकी सिचुएशंस पे क्या पड़ेगा, ये लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूँ। चाइना में बीजिंग में इस वक्त भरपूर तरीके से आ, जो वायरस है वो फैल रहा है और लॉकडाउन पे बहुत सख्ती होती जा रही है, यानी वहाँ पर जो काम करने के वाला चक्कर है वो भी ख़त्म होता जा रहा है। तो जब चाइना पे सख्ती हो रही है, यूक्रेन रशिया की वॉर चल रही है, तो सप्लाई चेन के मसले चल रहे हैं। सप्लाई चेन के मसले की वजह से इस दफ़ा जो एक्सपोर्ट है वो अमेरिका की उतनी नहीं हो सकी, इसलिए गिरा है। लेकिन फंडामेंटली अमेरिका बहुत बड़ी और स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी है, ऐसे नहीं होता कि एकदम गिर के तबाह हो जाएगी, ठीक है। लेकिन बहुत अरसे बाद ऐसा हुआ है कि जीडीपी यूएस का गिरा है, सही है। इसके बाद हम बात करते हैं कि जी इस वक्त जो है जो बाकी दुनिया के ममालिक हैं वो इस वक्त crypto को किस तरह देख रहे हैं। crypto में अगर मैं सेंट्रल अफ्रीका की बात करूं तो उसने उसके सेंट्रल बैंक ने बोला है कि जी हम इसको लीगल टेंडर के तौर पे करेंगे। लेकिन बहुत ही मजाक मजाक वाली बात यह है कि सेंट्रल अफ्रीका ने तो ये बोल दिया है, लेकिन सेंट्रल अफ्रीका के प्रेसिडेंट ने बोला है, लेकिन वहाँ का जो बैंक है वो कह रहा है जानू हमें तो पता ही नहीं है लीगल टेंडर का बना दिया है, तो इसलिए इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट नहीं आया। तो सेल्वाडोर के बाद अब सेंट्रल अफ्रीका बन गया है bitcoin को लीगल टेंडर बनाने के लिए, जो पाकिस्तान में मैं कह कह के थक गया, लेकिन नहीं सुनी, कोई बात नहीं, हम क्या कर सकते हैं। फिर मसला ये अफ्रीका के साथ कि अफ्रीका की जो करेंसी है वो फ्रांस कंट्रोल करता है, यानी ये जो फ्रांस की अथॉरिटीज़ है, फ्रेंच अथॉरिटीज़ है, ये कंट्रोल करती हैं। इसका मतलब ये हो गया कि वो कभी भी लीगल टेंडर इनको बनाने नहीं देंगे सही तरह, ठीक है, वो नहीं चाहेंगे कभी ये आए। लेकिन कितनी हद तक अफ्रीका लड़के सेल्वाडोर की तरह आगे लाता है, जैसे ही ये ज़्यादा अच्छा हुआ bitcoin लपालप ऊपर मेरा भाई। अच्छा, क्यूबा जो है उसने भी अप्रूव कर दिया है कि जी सेंट्रल बैंक जो है, क्यूबा ने बोला है कि जी सेंट्रल क्यूबा का सेंट्रल बैंक ने जो है उसने भी लाइसेंस देना शुरू कर दिए bitcoin के लोगों को, वहाँ भी आगे जा रहा है। ये पाकिस्तान में हो जाना चाहिए था। ब्राज़ील के अंदर जो सेनेट है उसके अंदर भी bitcoin का बिल जो है पास कर दिया गया है। तो ये बहुत ही बुलिश न्यूज़ हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म, ये लॉन्गर रन में जैसे जैसे इंप्लीमेंटेशन होगी bitcoin, ये ब्राज़ील, क्यूबा, ये लोग खरीदो फरोख्त में आते जाएंगे, सेंट्रल अफ्रीका में bitcoin लीगली आने लग जाएगा, तो bitcoin ने तो रॉकेट बनना है, लेकिन अभी के लिए bitcoin थोड़ा सा झटके खाता रहेगा। अब अगर मैं बात करता हूँ पाकिस्तान की, हमारे प्यारे पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान के अंदर देखें इस वक्त इकोनॉमी के जो भी क्राइसिस हैं उसको ख़त्म करने के लिए क्या बात करें, क्या बात करते हैं, तो वो बात पूरी नहीं होती, उल्टा हम पर टोपी आ जाती है। एनीवेज, पानामा पे आते हैं। पानामा जो है उसने भी bitcoin की बहुत रिलैक्सेशन कर दी है। पानामा के अंदर bitcoin की बहुत हो गई है। छोटे छोटे मुल्क जब crypto में लीगली बहुत घुसेंगे तो आप सोच सकते हैं कि bitcoin की मार्केट कहाँ से कहाँ जाने वाली है। फिर अगर मैं बात करता हूँ, no no I don't want to have coffee baby. तो बेसिकली फेडरल रिजर्व ने जो आज अनाउंसमेंट की है वो बड़ी अहम थी। अगर ये 75 बेसिस पे चला जाता तो फिर बड़ी मार्केट ने क्रैश करने के इम्कान की तरफ जाती, क्योंकि लोग इंटरेस्ट रेट जब बढ़ता है तो फिर कहते हैं भाई निकलो यहाँ से, अब क्या कर सकते हैं। अब अमेरिका में लोग सोच रहे हैं, जो जहाँ मेरी जिनसे बात हुई है, स्टॉक bitcoin के साथ वो ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं आई बाउंड्स में, आई बॉन्ड्स में, बाउंड आई बॉन्ड्स में कर रहे हैं। लेकिन आई बॉन्ड्स उसी तरह जैसे पाकिस्तान में सेविंग सर्टिफिकेट है, बहबूद सर्टिफिकेट है, वही सूदी निज़ाम। तो सूदी निज़ाम के अंदर जो है ये कह रहे हैं कि वो इतने परसेंट प्रॉफिट अक्टूबर तक देने का प्लान कर रहे हैं। अब ये इतना फ्रूटफुल है या नहीं है, इस पर भी आप डिबेट कर सकते हैं कि आई बॉन्ड्स अमेरिका में जो लोग ले रहे रह रहे हैं वो सेफ होने के लिए कि ये स्टॉक भी गिर रहा है, bitcoin भी गिर रहा है, चलो भाई आई बॉन्ड्स पे चले जाते हैं। अब आई बॉन्ड्स पे जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, ये आप लोग मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में कि किस तरीके से आपको लगता है कि यार जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। अच्छा, ये जो काम की बातें होती है ना, इन वीडियोस को एक हज़ार लोग देख रहे हैं, एक हज़ार शेयर करते जाओ। नंगी बातें होती हैं तो आप लोग इतना शेयर करते हैं कि बंदा खुश होता है कि वही नंगी बातें बनाता रहता है। जल्दी से एक हज़ार लोग देख रहे हैं तो एक हज़ार शेयर करते जाएँ ताकि मालूमाती बातें जो है आगे तक पहुँचती जाएँ, लोगों तक पहुँचती जाएँ। तो मेरी रिक्वेस्ट है तमाम लोगों से कि जब भी आप ऐसी वीडियोज़ देखें उसको ज़रा शेयर किया करें। आठ लोगों ने शेयर किया, ज़रा इसको शेयर करें ज़्यादा। देखें, हरीम शाह की बात हो, waqar zaka के टिकटॉक रिएक्शन की हो, लिविंग ऑन the as के ऑडिशंस हो, चैंपियंस के ऑडिशन हो, नंगी बातें हो, वो नंगी बातों को आप इतना शेयर करते हैं कि बाकी कंटेंट मेकर देखकर वही करने लग जाए। आपको क्यों लग रहा है पाकिस्तान में इस वक्त कोई यूट्यूबर, कोई कंटेंट मेकर इस तरह की बातें क्यों नहीं कर रहा कि आज अमेरिका में फेडरल रिजर्व ने इतना सब कुछ कर दिया? कोई भी मशहूर यूट्यूबर की बात कर रहा हूँ जिसके पास एक दो मिलियन फॉलोअर्स हो। क्यों? क्योंकि आप देखते नहीं है। इंस्टा पे भी देखो ना, अभी मैं नंगी बातें करूंगा ये ऊपर जाएगा, अभी मैं good job like blow job करने लग जाऊं तो ये ऊपर जो चली जाएंगी बातें, हाँ हाँ ये भी होगा, और ये यही स्क्रीन का शॉट लेके मीम भी बन रहे होंगे। काम की बात को आप हमेशा तेल कर देते हैं, इसको ज़्यादा शेयर किया करें ताकि ये बच्चों तक बातें पहुंचे कि भाई हमें अगर ज़िंदगी में मिलियनेयर बिलियनेयर बनना है तो एक अमेरिका में जो फेडरल रिजर्व डिसीजन ले रही है उन पे हमें बहुत नज़र रखनी है। देखो अब ये तीस शेयर हुए हैं, ये कोई बात नहीं होती, एक हज़ार लोग देख रहे हैं, एक मिनट लगता है शेयर करने के लिए। नंगी बातों को जितना शेयर करते हो उतना ही इसको भी किया करो। अच्छा, अब मैं आपको जो बता रहा था बात सबसे अहम, हम जो है इस वक्त बड़ी जो एक अहम चीज़ चल रही है ना, उस पर आपकी नज़रें होनी चाहिए। देखो ये वो चीज़ें मिलियनेयर बनने वाली, आप चाहे पान की दुकान चलाते हो या कुछ भी करते हो, अगर आप ज़िंदगी में इन्वेस्टमेंट करके ऊपर निकलना चाहते हो, आसमान पे नहीं, अपनी बैंक अकाउंट को ऊपर ले जाना चाहते हो, तो इन कंपनीज पे नज़र रखनी है। सबसे पहले ब्लैक रॉक, ब्लैक रॉक के बारे में सबको पता है या नहीं पता, ये वाले मुझे बताएं। ये वो कंपनी है समझें जो फेडरल रिजर्व भी इससे पूछता है, हाँ भाई भाईजान क्या सीन है। ये दुनिया से ग्लोबल इन्वेस्टमेंट मैनेजर है, यानी दुनिया के लोग यहाँ इन्वेस्ट करते हैं स्टॉक में, अब ये crypto में भी आ रहे हैं। जैसे ब्लैक रॉक crypto में आएगा भरपूर तरीके से, इसका मतलब ये होगा कि जो बड़े बड़े बिलियनर हैं यूं फोन करेंगे, ब्लैक रॉक भैया अस्सलाम वालेकुम जानी, bitcoin में एक लाख रुपया दो लाख रुपये तो लगा दो। अभी हर कोई bitcoin में आया ही नहीं है, bitcoin में तो अभी दुनिया आई ही नहीं है, आप बहुत जल्दी आ गए हैं। जो जो हमारे सपोर्टर ग्रुप में सीख रहा है ये दुआएं देगा एक साल के बाद कि हमने शुक्र है waqar zaka का ग्रुप ज्वाइन किया था, वरना यूट्यूब पे तो कोई इन्फॉर्मेशन सही मिलती नहीं है, जो मिलती है कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती उसकी, वो आपको सिखाए ना सिखाए। Black Rock is the company, इसने बोला है कि Recession नहीं आएगा, सही है। बाकी जो कंपनीज हैं दुनिया भर की, जो वो इनका पॉइंट ऑफ व्यू ये कि नहीं यार Recession आने वाला है और बहुत बुरी तरह आने वाला है। ब्लैक रॉक की अगर रिपोर्ट्स है वो लंबी कहानियों में क्या डालूँ, आ, उसके साथ जो है अगर मैं आप waqar zaka के पेज पे आए हैं, रीट्वीट करते जाए, इस चीज़ को फैलाया करो ना, इस चीज़ को नहीं फैलाते। देखो, और आपकी नज़र होनी चाहिए इस ट्विटर अकाउंट पे। ये जो आप नंगी नंगी और गॉसिप और उधर लगा रहे हो तो फेडरल रिजर्व पे होना चाहिए। आज फेडरल रिजर्व की अगर वाकई ज़िंदगी में कुछ अमीर होने का सोच रहे हो, ठीक है, तो सबसे पहले आपने ये फेडरल रिजर्व की रिपोर्ट मैंने शेयर की है, यहाँ जाना है। यहाँ जाने के बाद जो है आपने क्लिक करना है, ये रिपोर्ट आपके सामने आ जाएगी, ठीक है। चार पांच पेजेस की रिपोर्ट है, नहीं भी समझ आ रही, चार पेजेस हैं, आप आराम से इसको पढ़कर देखेंगे तो इसमें रेट्स और बाकी चीज़ों के बारे में लिखा हुआ है। इसी में पता चल रहा है कि इंटरेस्ट रेट जो है वो इन्होंने कितना किया, छापा पड़ गया भाई जहाँ मैं रहता हूँ मेरे ख्याल से, छापा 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 आपा पे छापा, तो हाँ ये आ गया। इन्होंने इंटरेस्ट रेट बढ़ाए हैं, ये रहे हाफ परसेंट पॉइंट बढ़ाया इन्होंने, तो उतने नहीं बढ़ाए जितने झटका लग रहा था। तो भाई देखो, आप मिलियनेयर ऐसे नहीं बनोगे कि waqar zaka के बोलेगा कि bitcoin खरीदो या बेचो, ऐसा waqar zaka सिर्फ आपको एजुकेट करके ट्रेन कर देगा ताकि आप नैस्डैक से लेकर crypto से लेकर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज से लेकर हर जगह डिसीजन ले सको कि पैसा कहाँ लगाना है। There is no such thing as कि कोई आके आपको बोलेगा चल अब खरीद ले ऊपर जाएगा, चल अब नीचे जाएगा, ये तबाह कर देंगे आपके पैसे। एनीवेज, तो ये रिपोर्ट सबको समझ आई, ये रिपोर्ट पे आ रही है समझ? अभी तक जो बातें हो रही हैं आबा डाबा जाबा तो नहीं हो रहा मेरे भाई, ये बताएं जी। वकार भाई, हुकूमत वज़ीर, वज़ीर आपकी बात नहीं सुनते तो आप खुद किसी तरह प्राइम मिनिस्टर से बात करो। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से बहुत बात की थी, उन्होंने कहा bitcoin हराम है, हालांकि सऊदीया में, यूएई में, ईरान में कहते हैं सूदी निज़ाम की जगह लड़ना है तो bitcoin लाए, कर रहे हैं बात। अब I don't know bro, ये नहीं सुनते तो अब क्या कर सकते हैं हम इसमें, हम कोई इनको तब वो तो नहीं कर सकते। I join on to my, आपने पैसा नहीं लगाना था भाई, पैसा नहीं लगाना। कितने लोगों ने अभी तक शेयर कर दी ये काम की बात हमारी? आए। अभी तक जो मैंने बातें बताई हैं मेरे प्यारे दोस्तों, वो समझ आ रही हैं कि पैसा कमाने के लिए किन किन चीज़ों पे नज़र रखनी है, यूएस की जीडीपी पे और यूएस के फेडरल रिजर्व के डिसीजंस पे। ये वाली बात आपको समझ आ रही है? ये मुझे बताएं, सब समझ आ रहा है बॉस? गुड वैस अलर्ट वैस, ये तो हमारे टीम मेंबर है, बड़ा ज़बरदस्त चीता आदमी है, सारी वेबसाइट ही चलाता है। अभी तक हमने इसको जो आखिरी पेमेंट है वो भी नहीं की, वो खुद ही करेगा। <laughs> ट्राइंग टू अंडरस्टैंड। जी जी मतीन भाई, स्लो गो स्लो, पैसा नहीं लगाना। मैं तुम लोगों को इतना चीता बना दूंगा खुदा की कसम, नैस्डैक और ये स्टॉक एक्सचेंज ना फिंगर टिप्स पे होगा आपके, आपको कॉपी पेस्ट नहीं करना पड़ेगा। आप बोलोगे अच्छा यार मैं देखता हूँ पहले जीडीपी अमेरिका का क्या सीन चल रहा है, अरे मामा ये फेडरल रिजर्व वाले क्या कर रहे हैं, ये जो, और एक और एक और एक और एक और पॉल भैया है ना, इन पे नजर रखनी है आपने। देखो पॉल एक, ये भाई अमीर बनना है ना, अमीर बनना है तो मैं कैसे बन गया, कैसे पैसे आ गए, क्या मैंने बस अंधों में ऐसा ऐसे ही बस हो गया, बस इन सब पे पूरी पूरी सर खपाते तब जाके पता, थोड़ा सा पता चलता है अच्छा यार मार्केट ऐसे मूव करेगी। एस्ट्रोलॉजी अपनी जगह, लेकिन ये ऐसे थोड़ी होता है कि अंधों की तरह सब कुछ हो जाए। जॉन भैया कहाँ है?
ये जो बंदा है ना भाई, ये है मेन। इसकी हर हरकत और सकनात पे आपने उसी तरह नज़र रखनी है जैसे आपकी मोहल्ला की, आपकी मोहल्ले में रुकैया होती है ना, जिसके ऊपर आप फिदा हो जाते हैं और आप उस पर नज़र रखते हैं, ये रुकैया कहाँ जा रही है, रुकैया किधर जा रही है, रुकैया किससे मिल रही है, ये रज़िया किसके पास बैठ रही है, क्या कर रही है। जो नज़रें आप मोहल्ले की बच्चियों पर रखते हैं टाइट करके ना, वो आपनी नज़रें हटा के आप इस पर रखनी है कि ये क्या कर रहा है, कहाँ जा रहा है, क्या बोल रहा है, इसके डिसीजंस क्या हो रहे हैं। अगर तुम लोगों ने इसको समझ लिया, जैसे तुम मोहल्ले की रुकैया पर नज़र रखते हो या मुकैया मोहल्ले की रज़िया को अपने गोद में बैठाने की कोशिश करते हो, इसको गोद में बैठाना है, इसको प्यार करना है, इससे मोहब्बत करनी है, इससे दिल लगाना है। अगर इससे दिल लगाओगे, इसकी दिल लगी में आओगे तो ही इकोनॉमी को समझ पाओगे। उसी तरह फिर डिसीजन ले पाओगे कि नैस्डैक का शेयर लेना है मेरा भाई, या स्टॉक में जाना है, टेक में जाना है, या सप्लाई चेन अभी जो इतनी गिरी हुई है उस तरफ जाना है। ये समझ आ गया हमें किससे मोहब्बत करनी है आज से? कौन है हमारी महबूबा? पाओल भैया। भैया तो नहीं बोलेंगे उसको ना, मोहब्बत हो गई ना उससे। तो इसके ऊपर आपको अब देखो बच्चों करनी पड़ती है फिर जाके व्यूज आते हैं। यही बात अगर मैं बता रहा होता ना, so Powell is is the main leading guy and you know we have to consider BlackRock company as well. And at the same time, if you really want to make money and you know you get into the six figure kind of uh, um, thing, uh, then you should be uh, focusing on what the Federal Reserve is saying about the interest rate. And uh, when you talk about the interest rate, it's always uh, bad for the investors if it's going high because you know borrowing gets really really tough. So uh, इस किस्म की चुतियापी की लैंग्वेज बोल के मैं आपका टाइम ज़ाया नहीं करना चाहता। आओ बच्चों दी करें, बच्चों दी मैं आपको सिखाएं। तो ये आपको बात समझ आ गई कि मैं अभी जो बता रहा हूँ मेरे भाई समझ आ रही है कि नहीं आ रही? पहले बताओ, ये मुझे बताएं आप, महबूबा कौन हमारी मेरे भाई? पॉल महबूबा मेरा भैया। सारी नजरें किस पे होनी चाहिए? अगर पाकिस्तान को तरक्की देनी है अमेरिका की इकोनॉमी पे, अमेरिका की उस पे। अगर हम ये नहीं करेंगे मेरे भाई तो हम तेल हो जाएंगे। मैं चाहता हूँ आप जितने भी बच्चों हजरात हैं, टिकटॉक के हजरात हैं, जितनी लड़कियों के पीछे जा रहे हैं आ रहे हैं, जो हमारी एक भारी तादाद है जो सिर्फ बच्चों पसंद करती है, मामा बच्चों दी, उनको मैं चाहता हूँ ये पॉल भैया को अपनी आप पॉल भैया को फंसाना है, समझ गए? पॉल भैया को फंसाएंगे तो ही मजा आएगा, वरना बिल्कुल मजा नहीं आएगा। मुझे पता है सारे लोग कहते हैं वकार आप सीरियसली ऐसी बात करें, अबे सीरियस बात करते घंटा कोई सुनता नहीं है, ये करूंगा तो कुछ सुनेंगे ना। तो अभी हमें किस पे नजर रखनी है मेरे भाई? ग्रुप में मेरी पोस्ट पेंडिंग है। अबे पेंडिंग नहीं है, तेरी पोस्ट पेंडिंग होती तो तू यहाँ थोड़ी बहुत कर रहा था। तो ग्रुप में हम इसी तरह तफरी और बच्चोदियों में डार्क वेब सिखाएंगे, इसी तरह हम आपको crypto सिखाएंगे, इसी तरह हम आपको सारी चीजें बताएंगे। तो आपने जहां सारे दोस्तों को बोलो कि दुनिया का सबसे बड़ा जो ग्रुप है हम इसे बनाने लगे हैं, यहां आके आपने यहां क्लिक करना है, ग्रुप पे क्लिक करके यहां ज्वाइन करना है। ठीक है मेरे भाई, ये ज्वाइन करना जरूरी है। यहां क्लिक करके ग्रुप में जो जो भी आता जाएगा, आराम से, पैसा नहीं लगाना, ट्रेनिंग लेनी है सिर्फ ट्रेनिंग। ठीक है मेरे भाई। अच्छा अब हम आते हैं एक और बड़ी अहम चीज़ पे। ये जो है हमारा, हाँ बीजिंग का ये हो गया, लॉकडाउन हो गया, पाउल भैया हो गए, और एक और हमारी एक और महबूबा कौन होनी चाहिए मैं आपको बताता हूँ। इससे मोहब्बत करनी है आपने, दिल, वो जो आप अलीज़े के पीछे टाइम लगा रहे हैं ना, हैं अलीज़े के पीछे लगा रहे हैं ना टाइम, वो नहीं, आज से जाने जिगर जाने मन, तुझको ही चाहेंगे हम, वो है हमारी जेनेट येलन, जेनेट येलन, जेनेट येलन। आपने नज़र रखनी है इस पे, कितनी प्यारी स्माइल है, अल्लाह ताला इसको लंबी उम्र। ये crypto के बड़े एंटी है तो वो मैं दुआ नहीं देते देते रुक गया। तो येलन बाजी जो है इनके पास जाना है आपने, इनको फॉलो करना है और इनको फॉलो कर लें ट्विटर पे। जो आप वो रुकैया रजिया सबके चक्करों में लगे हुए, सबको माइनस कराओ लाइफ से। ये देखो बाजी क्या बोल रही है। इस बाजी ने अगर कभी बोल दिया कि bitcoin ठीक नहीं है, डुब, तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी। जैसी ही बोल रही होगी ना, मैं ट्वीट कर रही है कि भाई bitcoin you know it's not the right thing, ये आपके पास आया, आपने माल बेचा के और बोला भाईजान निकल जाओ अभी मार्केट से, ये आ गई है बड़ी न्यूज़। तो ये, ये औरत का एक ट्वीट bitcoin को ढुम, और अगर कभी इसने बोल दिया कि bitcoin हमारी मोहब्बत है, bitcoin ही हमारा, अ, जो है दूल्हा भाई है, तो फिर आप देखें जिस दिन इस खातून ने बोल दिया bitcoin is a legit thing या हल्की सी भी बात, और आपके पास नोटिफिकेशन ट्विटर पे आती है ना, टुडुंग, लगा दो पैसा। बात समझ आई? आसान बता दिया, सिग्नल देने का आसान तरीका बता दिया। ये बात आपको समझ आई मेरे भाई? फ्री टाइम में देखें, नहीं ये बात आपको समझ आई? आप, आपके, आपके दो महबूबा हैं आज से। आपकी वीडियो सेक्शन की जो टाइमिंग है वो हमारे लिए सूटेबल नहीं है। मैं अपने फ्री टाइम में आप तो फ्री टाइम में देखते हैं वीडियो भाई। सर आज आप लाइव आते हो, नोटिफिकेशन नहीं मिलती। जानी जब हसीब भाई आपको नोटिफिकेशन भी सेट नहीं करनी आती फेसबुक की, तो बस जानी तक्की में मुँह दें और डांस कर लें। अबे भाई ये नोटिफिकेशन डालना भी अब मैं सिखाऊं। <laughs> When are you coming back to Pakistan? यार I just have to finish, uh, ten up का, टेन अप का सैन फ्रांसिस्को और टेन अप। यार मैं आपको क्या बताऊं, Dubai, Dubai is taking ages. तो बस टेन अप को थोड़ी गिरा सकते हैं बाबा, टेन अप ऐसा नहीं हो सकता। सर डिस्कॉर्ड ट्रेनिंग में फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी बिल्कुल होगी, ग्रुप में भी है, लेकिन फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी जब तक नहीं आ सकती जब तक आपको टेक्निकल एनालिसिस नहीं आता, ठीक है। ये, ये अच्छा लोगों को लगता है शायद कोई एक वीडियो होगी तब आपका दिमाग हो जाएगा। No she says we are working on bitcoin risk factor and integration channel. हाँ तो जानू जब वो सही बात बोलेगा, पहले तो वो खिलाफ बोल चुकी है ना तो गिरता रहा है। अब अगर एक दिन उसने बोल दिया अमेरिका ने जब bitcoin गिराना होगा तो जेनेट को बोलेगा कि एक ट्वीट कर दे। समझ आई मेरे भाई बात? समझ आई भाई? अब आपको बच्चोदियों में ही दुनिया की इकोनॉमी सिखानी पड़ेगी ना, वरना अभी तो पाकिस्तान में पता ही नहीं चलता किसी को कि क्या सीन हो रहा है। तो बावल भैया जिंदाबाद बोला, सब लोग, सब लोग जाके ना जेनेट बाजी को लो तो आके कहाँ गई जेनेट, आप bitcoin को bitcoin से मोहब्बत कर लें, आप, आप सब जाके बोले जेनेट, जेनेट। अच्छा इसको उर्दू नहीं समझ आती, पहले बता दूं, अब जाके उसको मत बोलना ए बीबी बात सुन जानी वो ए, ये नहीं करना भाई, सही आराम से। Hey respected madam, how about you legalise cryptocurrency, इस तरह करके जो होता है ना जो आप लिखते हैं, लीगलाइज तो पहले से है लेकिन ये ज़रा चिढ़ खाती है, कहती है नहीं, क्योंकि बैंकों के साथ है ना, बैंकों के साथ जो बाजी होती है वो सही काम मतलब नहीं हो सकता। अच्छा जी, एस पी X S P Johns ने भी अभी हल्की सी रैली इसलिए ली है कि उसने रेट नहीं बढ़ाए। उसामा खान ने ज्वाइन कर लिया। अच्छा जी, जॉनसन ने भी हल्की सी रैली ली है क्योंकि इन्होंने रेट नहीं बढ़ाए। अच्छा जी, अच्छा ये जो, अच्छा बड़ी कोई चीज़ दिखाऊं मैं आपको यार, मैं बड़ा इंप्रेस हुआ एक चीज़ से। है तो मुझे मुझे रशिया और उसकी वॉर में बिल्कुल गलत बात लगती है कि रशिया का साथ तो मैं ना दूं कभी भी, क्योंकि भाईजान ज़्यादती वाली बात है, यूक्रेन वालों ने क्या बिगाड़ा था जो आप उसके अंदर घुस गए। लेकिन जो रशिया की करेंसी है, अब ये देखें वॉर शुरू होती है तो हर मुल्क की करेंसी गिर जाती है, इनकी करेंसी ये मेरा भाई ऊपर, अबे ये ऊपर कैसे चली गई इतनी? इसलिए कि इन्होंने कहा कि जिसने भी ऑयल खरीदना है, जिसने भी पोलैंड बल्गारिया, पोलैंड बल्गारिया तो तेल हो गए बिल्कुल, इस पे नज़र रखनी है ज़्यादा। रशिया ये चाहता है कि गैस यूरोप खरीदे, जो रशिया से खरीदे ना वो रूबल में खरीदे जो उनकी करेंसी है, इसलिए वॉर के बावजूद इनकी करेंसी उतनी नहीं गिरी जितनी गिरनी चाहिए थी। पोलैंड, बल्गारिया और जितनी जर्मनी वगैरह हैं वो तो यूं हाथ जोड़ के बैठे हैं, माई बाप है तू, हमारा माई बाप है भाई, तू ही गैस देगा, तू ही गैस नहीं देगा तो हम बर्बाद हो जाएंगे। उस वजह से सब चीज़ें तबाह चल रही हैं। सो पॉइंट ये है कि जब तक ये जो गैस के मसाइल है ना यूरोप के रहेंगे, अगर ये ज़्यादा बढ़ गए तो यूरोप तो बिल्कुल समझे Recession, सब अमेरिका से पहले यूरोप में Recession आएगा। तो आपकी नज़रें वहाँ होनी चाहिए कि क्या इनको गैस सही तरह मिल रही है, क्या रशिया ने इनकी गैस बंद करना शुरू कर दी है। अगर जर्मनी, पोलैंड और ये पूरे यूरोप के लिए गैस के मसाइल आए तो वहाँ तो भाई काम करना ही ख़राब हो जाएगा, वहाँ कुछ भी नहीं हो सकेगा। तो भाईजान एक नज़र आपने रखनी है रूबल के ऊपर, और हो सकता है जो एक बड़ा चैलेंज बनाने की कोशिश कर रहा है रशिया का बदमाश, गंजा बदमाश जो है ना वहाँ का, यार ये गंजे बदमाश ने वैसे बड़ी गंदगी है कसम खुदा की। एक तो हमें हमारे इमरान खान को भी खा गया, मुझे तो लग रहा है इमरान खान को टोपी ड्रामे करके इसने अमेरिका की हटाने के लिए बुलाया था। बिला वजह हमारा मासूम इमरान खान बैठा हुआ था, कुछ कर नहीं रहा था, उसे बोलते आओ भाई चाय वाय पीते हैं। अब इमरान खान को क्या पता कि जंग हो रही है भाई यूक्रेन में, क्या पता इमरान खान को, हमारा इमरान खान तो मासूम है, उसे तो कुछ पता ही नहीं होता, पानी को मामा और चावल को पप्पा बोलता है। उसने उठा, हमारा हमारा सादिक और अमीन दोस्त जो है वो उठा, उसने बोला चलो भाई चलते रशिया। अब जब आप रशिया चले गए हैं, उसने बोला ये बाहर बमबारी क्यों हो रही है? कह रहे शबरात है, शबरात है, पटाखे चल रहे, पटाखे चल रहे हैं। इमरान भाई कोई बात नहीं, बैठो बैठे बैठे। इमरान भाई इंप्रेस हो गए कि मोहल्ले का बदमाश से मिल रहा हूँ भाई। वो नहीं तो आपके मोहल्ले में एक बदमाश होता है, आप उससे मिलते हैं बड़े खुश हो जाते हैं, अलाट मामा मोहल्ले के बदमाश से सेटिंग है पाकिस्तान की, अलाट साढ़े कुल पुटिंग है पुटिंग। तो ये वाली बातें चला रहे थे। तो इमरान खान को बेचारे को पता ही नहीं चला कि खान साहब मासूम आदमी है यार, मैं आपको बता रहा हूँ बहुत मासूम है, कुछ भी नहीं उन्हें पता चलता। तो उनको पता ही नहीं चला, उन्होंने कहा कि भाई ठीक है। अब रशिया से अगर वो मुलाकात करने गए हैं तो अमेरिका के अंदर क्या कीड़ा है भाई? हाँ हमारी मर्जी भाई, हम रशिया से मिलें, युगांडा से मिलें, हम पुतिन के साथ डांस करें, हम लुड्डी पाव खेलें, इमरान खान जाके उसे अजरक पिलाए पुतिन को, क्या हो गया भाई? क्या मतलब हम क्या इसमें क्या गलत बात है? अब अमेरिका को क्या था, अमेरिका ने बोला नहीं तुमने वहां हमसे पूछे बगैर कैसे गए।
और कैसे जाने के बाद जो है ये वाली बात जो है उन्होंने बोली। तो ओवरऑल मुझे लगता है इमरान खान को घेर घार के ज़्यादती करके भेजा है, वरना इमरान खान को इतने पागल थोड़ी है कैसा हो जाए। बिल्कुल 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 यही बात है। तो जो है ये सारी बात के अंदर जो है जितनी भी बातें चल रही थी उसके अंदर भाई मुझे तो लगता है इमरान खान को ये किसी ने घेर घार के बोला जाओ यार तुम जाओ। अभी देखें एक काम की बात हो रही है, एक हज़ार लोगों में से सिर्फ एक सौ बत्तीस लोगों ने शेयर किया है। आबिद अली ने सौ स्टार भेजे हैं। मजा आ रहा है आपको जियो पॉलिटिकल सिचुएशन को समझाने में। ये आपको तो लगता है कि इस किस्म की जियो पॉलिटिकल और होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जियो पॉलिटिकल सिचुएशन जो है वो समझना मुल्क के लिए बहुत जरूरी है। जियो पॉलिटिकल को नहीं समझोगे तो हमेशा बर्बाद रहोगे। यार मैंने ट्विटर पे सर्च कर रहा हूँ लेकिन नहीं शो नहीं हो रहा। देख अगर तुझे वही नहीं मिल रहा, जेनेट नहीं मिल रही तो क्या करेंगे? मगर अगर रशिया के पास सबसे ज्यादा bitcoin हुए, is it possible कि अमेरिका जेनेट येलन को बोले कि जी बिल्कुल ऐसा हो सकता है। Hamza good observation brother, I like such kind of comments. Financial astrology का बता दें, चल निकल छुट्टी कर भोसड़ी का। यार गाली देने का दिल करता है। ये ये सोचते हैं कि फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी जो है वो कोई ऐसी चीज़ है कि मैं यूं बैठूंगा और बता दूंगा। पूरी दुनिया में इस अगर आती तो इसकी दस हजार वीडियोस नहीं बनी होती। <laughs> सवाल कैसे करते हैं? अब तो रमजान खत्म हो गया, टिका के गालियां दूंगा मैं जरा सा, मैं मीटर शॉर्ट होता है। और ये नेक्स्ट ऑप्शन है, लोग कहते हैं भाई ऑप्शन क्या अगर इमरान खान नहीं है, ऑप्शन भाई है आपका क्या हो गया? क्या waqar zaka प्राइम मिनिस्टर नहीं होना चाहिए? ठीक है बच्चोदियां करता है, ठीक है गालियां देता है, लेकिन काम की बात भी तो कर रहा है। ये कौन बच्चोदियां चाहती है? हमने बहुत ज्यादा शरीफ प्राइम मिनिस्टर देख ली है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? घंटा उससे कोई तरक्की हो रही है। एक आता है मैं ये कर दूंगा, मैं ये कर दूंगा, शहबाज शरीफ की तो उंगली नहीं रुकती, पता नहीं कहां कहां जाती रहती है। तो बताने का मतलब ये है मेरे भाई, ओवरऑल प्राइम मिनिस्टर होना चाहिए जिसकी जियो पॉलिटिकल पे ग्रिप हो, जिसने खुद भी कभी पैसे बनाए हो हक हलाल तरीके से, और ऐसा बंदा हो जो कौम के पैसे बना बनाने की एबिलिटी दिखा चुका हो। तो वो जो है हमें पार्टी बना लो प्लीज, पार्टी बना तो लिए, अब तुझे वही नहीं पता पार्टी है। पाकिस्तान में सिर्फ बच्चोदियों से ही मुल्क ठीक होगा, ये मैं आपको बता दूं। There is no way Pakistan में शराफत से और तमीज़ से बात करने से कुछ नहीं सेट होने वाला, ये मैं अभी आपको बता दूं। तो जितने लोग हैं जरा हम आते हैं दोबारा, देखो ये हमारी पॉलिटिकल पार्टी है जो हमने रजिस्ट्रेशन के लिए दी हुई है, टेक्नोलॉजी मूवमेंट पाकिस्तान। पूरे मुल्क से हमें इसके लिए लोग चाहिए। ये है भाई, ये यहाँ जाओ फॉलो करो, और यहाँ पर जो जो लोगों ने अपनी पॉलिसीज भेजी हैं, बाकी चीज़ें भेजी हैं, उस पर एक लाख रुपए का इनाम रखा हुआ है, वो हम अब पढ़ना शुरू करेंगे। पहले हमने नहीं पढ़ी, अब हम देखना शुरू करेंगे, एक दफ़ा सारी जमा हो जाए फिर देखनी थी। So coming back to the point, हमारा पॉइंट ये है कि bitcoin के हालात और वाक़यात कहाँ जाते हुए नजर आ रहे हैं। सबको ये होता है कि हमें बस ये बता दो। अच्छा, अगर आपके ज़हन में ये आता है बस मुझे ये बता दो ये ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, तो आपसे बड़ा बेवकूफ़ तेल है ही कोई नहीं। आपका सवाल होना चाहिए यार ये फॉलिंग वेज बन रहा है तो I think falling veg के अंदर अप ट्रेंड आना चाहिए। ये जब तक लफ्ज़ नहीं बोलने आएंगे आप कभी पैसे नहीं बना सकते और कोई ना कोई डबल शाह आके आपके पैसे ले जाके टप करके खा जाएगा। तो जब तक सीखोगे नहीं बेटा, दुनिया में अगर ये काम इतना आसान होता तो सारी दुनिया ये काम नहीं कर रही होती कि बस कॉइन बता दो, कॉइन ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा। ये नहीं हो सकता। नाइन टू फाइव की जॉब पे जितना टाइम लगाते हो टाइम तो उतना ही लगाना पड़ता है, लेकिन फ़ायदा सिर्फ ये है कि यहाँ पर आने से पैसे ज़्यादा बनते हैं आपके, जो नाइन टू फाइव पे नहीं बन सकते। ये नहीं है कोई भी चीज़ हॉबी है, चल यार मैं कल परसों एक कॉइन ले लेता हूँ, चल मैं यहाँ जा रहा हूँ कॉइन। <laughs> अच्छा जी, यहाँ आते हैं आप। ग्रुप ज्वाइन करने में किस किस को प्रॉब्लम आ रही है, आए बताते हैं। ये दे दिया है भाई, मुल्क में पैसे लेकर आने हैं, सीधी सीधी बात है, ठीक है, मुल्क में सीधी सीधी बात है, पैसे लेकर आने हैं। देखो मैं एक चीज़ बताऊं, यहाँ पर आते love this group, great discussion about over. जी जी बिल्कुल, thank you, thank you sir, thank you. If you disagree to anything you can always share. Being a prime minister, being being future future prime minister of Pakistan, I would love to hear your comments out. और at the same time United Nation में जाके उर्दू में बात करो ना, आपको अच्छा लगता है इमरान खान अंग्रेजी में बात करे या कोई भी अंग्रेजी में क्यों बात कर रहे हो? कोई कॉफ़ी हन्नान कोई और जाके क्या आप उनकी लैंग्वेज में बात करता है? इंग्लिश को मैं पौके पे भी नहीं रखता। हम उर्दू को सिर्फ प्रमोट करेंगे, सिंधी को करेंगे, बलोची को करेंगे, हम अपनी लैंग्वेज को करेंगे। जिसको समझना अपना ट्रांसलेटर साथ लेकर आए। हम क्यों अंग्रेजी बोले भाई? ये सबसे बड़ा मसला है पाकिस्तान में। अंग्रेजी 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 को सबसे पहले तेल करता है। अंग्रेजी है क्या है ये अंग्रेजी? एक मिनट मुझे एक बात बताओ, कितनी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट जरा अंग्रेजी की ऐसी तैसी कर ले फिर आगे आते हैं। ये जो ये वाली बात मैं बहुत दफ़ा कर चुका हूँ, मैं खुद बहुत थक जाता हूँ लेकिन करनी पड़ती है। ये देखें क्या है ये, एटमोलॉजी। ये जरा गौर कर दें आपने, etymology, the study of the origin of the words and the way in which their meaning have changed throughout history. ठीक है, अब मैं इसमें बहुत घुसा हुआ हूं, घुस जाता हूं मैं, ठीक है। एटमोलॉजी जो है ये साइंस है, ये देखने के लिए कि इंग्लिश का वर्ड जो है कैसा है। उर्दू के वर्ड में आप मुझे बताएं, कभी आपने ये देखा है कि साइलेंट अल्फ़ाबेट, साइलेंट कोई अल्फ़ाबेट बैठा हो, एक वर्ड है उसमें साइलेंट अल्फ़ाबेट हो, कभी उर्दू में आपने देखा है? कभी आपने देखा हो कि उर्दू में अंग्रेजी लैंग्वेज मीसणी फप्पे कुट्टी लैंग्वेज है, फप्पे कुट्टियों ने बनाई हुई है, मीसणी चला ऊपर से ऐसे मिलते हैं अस्सलाम वालेकुम, hi everyone, hi what's up. हम कहते हैं यार कितने मिलनसार, कितने प्यारे प्यारे लोग हैं। अब इंग्लिश कितनी जो है फप्पे कुटनी लैंग्वेज है, जरा आप वो चेक कर लें। अल्फ़ाबेट जो है, एक एक वर्ड है उसके अंदर एक अल्फ़ाबेट खामोशी से बैठा हुआ है, आपने उसे पढ़ लिया, आ हा मुझे तो पढ़ना ही नहीं था, आई था। अबे भाई तू वहां बैठा हुआ क्यों है? एक अल्फ़ाबेट जो है उसकी एंटोमोलॉजी देख लो, कुछ भी देख लो, वो अल्फ़ाबेट वहां कर क्या रहा है, नहीं उसका काम क्या है? जब भाई उसको पढ़ना नहीं है, जब उसको प्रोनाउंस नहीं करना, वो साला वहां कर क्या रहा है, है? C L O U R पढ़े, सी ओ एल आर पढ़े, ब्रिटिश पढ़े, ये पढ़े, हम तो भाई बीच में इसी में गुम हो जाते हैं, हम तो फोटोजेनिक मेमोरी चलाती है। उर्दू लैंग्वेज में कोई लफ्ज खामोश नहीं बैठा हुआ कि आप पढ़ें तो उसको पढ़ना नहीं था। भाई ये क्या बात हुई, ये कैसी लैंग्वेज है कि उसके अंदर एक अल्फाबेट है उसको आपने पढ़ना नहीं है, ये क्या बात हुई? तो कर क्या रहा है, पेज क्यों खा रहा है मेरे भाई, ये मुझे बताएं आप। फिर आप देखें बड़ी ज़रूरी चीज़ अंग्रेज़ी के बारे में, जिनको अंग्रेज़ी बहुत पसंद है, अंग्रेज़ी बोलने का बहुत शौक है, मैं आपको बताता हूँ। प्रोनाउंसिएशन, अब ये प्रोनाउंसिएशन जो है, मैं मेरे हाथ में हो हुकूमत में घंटा बोलो अंग्रेजी ख़त्म भाई, हम उर्दू बोलेंगे जिसने समझनी है ये करें, सिंधी बोलेंगे, बलोची बोलेंगे, सिराइकी बोलेंगे, जो जो हमारी अपनी लैंग्वेज है उसमें करेंगे। अबे तेल कर दिया, एक बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, एक बंदा बच्चा अंग्रेजी बोल रहा होता है, उसका आईक्यू लेवल बेशक जीरो, लेकिन जो उर्दू बोलने वाला है वो कहता है भाई यार इसके सामने कैसे बात करें, इसको तो अंग्रेजी आती है। अबे अंग्रेजी कुछ भी नहीं है, थकी हुई लैंग्वेज है उर्दू के सामने। उर्दू एक शाइस्ता प्यारी खूबसूरत लैंग्वेज है, पश्तो एक शाइस्ता प्यारी लैंग्वेज है, और सिंधी उससे ज़्यादा प्यारी है, पंजाबी उससे ज़्यादा प्यारी है, सिराकी उससे ज़्यादा प्यारी है। भाई हमारी लैंग्वेजेस में मिठास है और कोई उसमें ना ये मीसड़ा और फप्पे कुटनी बना नहीं है। फप्पे कुटनी बना क्या होता है? फप्पे कुटनी बना ये होता है, एक अल्फ़ाबेट की बात बताई। अब आप मुझे बताएं, गौर करें आप, आप मुझे सिर्फ सोच और समझ के एक बात बताएं, किधर गया ये? एक मिनट, बड़ी मज़े की चीज़ दिखाता हूँ मैं अभी आपको, हैं अभी मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, रुकें। जियो पॉलिटिकल सीन का एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको बतानी ज़रूरी है। अब आप मुझे ये बताएं कि क्या अंग्रेजी लैंग्वेज में वो मीसणी लैंग्वेज क्या कर रही है? ग्रुप ज्वाइन करने के लिए जी जी जैस कैश यू पैसा सबसे ज्वाइन कर सकते हैं जनाब। उर्दू से प्राइमरी लैंग्वेज, माज माजरत सरकार इंग्लिश नहीं नहीं बोलनी। नहीं इंग्लिश हम क्यों, हम यूनाइटेड ने प्राइम मिनिस्टर को इंग्लिश बोलनी चाहिए थी। आप मुझे बताएं, चाहे वो इमरान खान हो, नवाज शरीफ हो, कोई भी हो, ये हम बाहर जाके अंग्रेजी बोलनी चाहिए? आप मुझे बताएं, आप मुझे खुद बताएं। नहीं ना? Thank you sir, जो इंग्लिश की जान छोड़ दो यार। तो खैर अब इंग्लिश में बोलते हैं, कहते हैं प्रोनाउंस कैसे है, एक बिल्ड एक है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अभी आपको दिखाऊं मसले कितने इसमें, और बड़े से बड़े एंटोमोलॉजी को वाले ले। ये क्या है भाई? ये क्या है? बिल्डिंग, ठीक है, बिल्डिंग। अब ये बिल्डिंग क्यों है? ये ऑलरेडी बिल्ट है तो ये बिल्डिंग क्यों है? It can not be called, मतलब इसको क्यों बोले हम बिल्डिंग, पहले बताओ मुझे। When it's when it is already build, जब ये बन चुकी है तो इसे बिल्ड बोलोगे ना भाई। बिल्डिंग का मतलब तो, तो बन रही है। Why it is called, मतलब <laughs> भाई बिल्डिंग क्यों बोल रहे हो उसे? अब आप मुझे एक और चीज बताएं, ये क्या है? आओ दिखाऊं, एक मिनट रुक जाओ रुक जाओ, आओ ये क्या है भाई? मैं अंग्रेजी के अंदर ही दिखा रहा हूँ, मुझे तो बिल्कुल नहीं पसंद आती यार ये जो इसकी जो चीजें हैं। आए आ जाए, आपको एक बड़ी मजे की चीज दिखाता हूँ। अबे टू नहीं, अमेरिकन प्रोनाउंसिएशन कहाँ गया वो? हाँ आओ भाई, डी ओ डू है, ठीक है भाई, डी ओ क्या है? डू है, ठीक है, तो जी ओ गु होना चाहिए भाई, डी ओ डू है तो जी ओ गु होना चाहिए, नहीं, जी ओ क्या है? ये गो क्यों है भाई? डी ओ डू है तो जी ओ गु होना चाहिए, उसे डो। अब आप आ जाए यहां, ये क्या है? लाफ्टर, लाफ्टर। अब ये है लाफ्टर, तो D A U G S T R क्या होना चाहिए? डाफ्टर। भाई ये अगर लाफ्टर है तो D A U G S T R क्या होना चाहिए? देखो ना, ठीक है, अभी आप ये क्या है? ये अब डाफ्टर होना चाहिए, है ना, डॉटर। अपनी ही लैंग्वेज की अपनी ही इनकी रूल्स एंड रेगुलेशन आगे पीछे, क्यों हम इस लैंग्वेज का समझे, हट बेकार बात। एनीवेज, रशियन जो प्रेसिडेंट है उसको कैंसर भी हो रहा है, पता नहीं बात आपको? हाँ, ये चेक कर लें आप जरा भाईजान, जो है ना इनकी कैंसर सर्जरी हो रही है और हो सकता है इनकी जगह दूसरा बंदा आके बैठ जाए, और जब कैंसर सर्जरी चलेगी तो बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। देखो कैंसर भाई को कब हुआ? जब इन्होंने मासूम लोगों पे वो किया। अब यूक्रेन पे हमला करना आपको लगता है ठीक है? आप लोग मुझे बताएं, निहत्थे लोगों पे जाके लड़ना, लेकिन यूक्रेन की भी क्या बात है, क्या उसने दिखाया है इतनी इस दुनिया की सुपर आर्मी को। अभी तीन चार महीने हो चुके हैं लेकिन जंग में अभी तक वो हारे नहीं है जिस तरह हार जाना चाहिए था। इसने बोला था एक महीने में भाई लपा लप टपा टप कर दूंगा मैं, लेकिन कर सका? अब अल्लाह की कहर देखो, इंसानियत के खिलाफ जा रहा था, उन्हीं दिनों में भाई को कैंसर हुआ है, हुआ है कि नहीं हुआ? तो ये जो कैंसर हुआ हुआ है, अब इसके बाद जो इनको रिप्लेस या इनकी जगह जो आने वाला बंदा है ना, वो वो इससे भी खतरनाक है। मैं ट्रेडिंग कराने नहीं आया, फौरन छुट्टी कर लो, मैं मस्ती करने आया हूँ, ईद की छुट्टियां मैं हर हर वक्त ये नहीं कर सकता, सही है, हर वक्त नहीं कर सकता मैं। रजिया इंग्लिश में फंस गई गुंडों में, जी बिल्कुल। तो रशिया रशिया क्या आपको लगता है यूक्रेन, जरा मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, लव you to शायद भाई, लेकिन यूक्रेन पे हमला करना अच्छी बात थी? यूक्रेन पे अटैक गलत है, बट स्टिल यूक्रेन को नेटो जो, अबे नेटो जो, अच्छा पाकिस्तान पाकिस्तान के केस में तुम ये सोच रहे हो कि पाकिस्तान जो है वो उसमें अमेरिका मुदाखलत ना करे, अमेरिका हमें नहीं बताएगा, तो भाई क्या हो गया, यूक्रेन की मर्जी है वो नेटो ज्वाइन करे, कुछ भी करे, रशिया कौन है उसे बताने वाला भाई? जब हम ये कहते हैं कि अमेरिका हमें नहीं बता सकता, तो यूक्रेन क्या रशिया के बाप का खाता है जो उसकी बात सुननी चाहिए थी उसे, है? मतलब एक निहत्थे आदमी पे जाके आपने वो कर दिया बिलावजह ऐसी। 44 साउंड है इंग्लिश में, there is a separate subject for this called. हाँ तो भाई हम इतने सब्जेक्ट क्यों पढ़े, हम उर्दू क्यों ना करें? भाईजान निहत्थे लोगों पे इस वक्त रशिया बना हुआ है मोहल्ले का बदमाश, ओके। रशिया कहता है जी मैं सारे, और वो सिर्फ यूक्रेन नहीं, वो चाहता है मैं सबको हड़प कर जाऊं। अगर यूक्रेन सही तरह नहीं लड़ता ना, ये हर जगह निकल के आ जाता, सही है, हर जगह निकल के आ जाता। आपको लगता है ये सही सही कर रहा था?
अबे भाई तो रशिया का हमला जो है बिल्कुल गलत है, रशिया का हमला गलत है बिल्कुल। आप इंसानों को नहीं मार सकते आजकल। अगर आपको नेटो से हटाना था तो आप बातचीत से वो चीज़ सही करते, ये थोड़ी हो सकता है भाई। एक अच्छी जगह पे आप जाके हमला कर... अच्छा, जब यूक्रेन पे हमला हो रहा था, इमरान खान इमरान खान की हर बात से मुझे इत्तेफाक है, मैं सपोर्ट करता। इमरान खान को हमने कितना सपोर्ट किया पता है ना आपको, बार बार दिखाना पड़ता है, बार बार दिखाना पड़ता है, जताना पड़ता है, क्योंकि फौरन भूल जाते हैं आप लोग। मैंने अपनी नौकरी छोड़ दी थी, मैंने कहा नहीं नहीं इमरान भाई हम आपके साथ हैं, इमरान भाई नहीं, इमरान भाई, इमरान भाई ने बोल दिया कि कराची से कौन कौन आएगा, क्योंकि एम क्यू एम का दौर था, आए आए आए। मैंने कहा भाई आता हूँ भाई, क्यों नहीं आता? तो आपने इमरान भाई ने बोला क्यों नहीं आएंगे हम, क्यों क्यों पीछे हटेंगे भाई। तो नौकरी छोड़ी जब लिविंग ऑन the stop पे था और जाके बैठ गया। बार बार जतानी पड़ती हैं ये बातें भाई, बार बार जतानी पड़ती हैं, बार बार दिखानी पड़ती हैं। ठीक है, ये जो है ना ये,
और जो अपनी अपनी जो भी हुनर है, स्किल है, जो जो भी ताकत दिखा सकते हैं, सब पहुंचे तो यहाँ living on the edge show के ऊपर अपने आप को साबित करें।
अब ये क्या मैंने इमरान खान को बोला होगा कि लिविंग ऑन the as मेरे शो का नाम, भाई एक शाउट आउट तो दे दें। धरने में उन्होंने खुद ही बिठाया ना साथ है।
पहुंचे तो यहाँ living on the edge show के ऊपर अपने आप को साबित करें। और यहाँ ये हम हाँ, हम यानी एंटरटेनमेंट हमारा धरना तो देर करके शुरू होगा, लेकिन पाँच बजे क्योंकि यहाँ पूरा एक खैमा बस्ती है।
पाँच बजे हम शुरू कर देंगे। पूरा साल नहीं करूंगा जब तक हमारा ने कह दिया। अबे तुम लोग तो अभी नए नए धरने में आए हो, मैंने क्या किया था देखो कि ए आर वाई पे मैं अब ये शो जब तक नहीं करूंगा जब तक हमारा यहाँ पर धरना चल रहा है। जब तक धरना चल रहा था लिविंग ऑन the as मैंने किया नहीं। जब ये मैं कर रहा था ना तो आधे लोगों ने बोला पब्लिसिटी स्टंट कर रहा है, अभी थोड़े दिन में कर लेगा। 2014 में मैंने ए आर वाई छोड़ा था और इसी धरने की वजह से छोड़ा था। कहाँ है लिविंग ऑन the as उसके बाद? क्योंकि फिर ए आर वाई से फड्डा हो गया। ए आर वाई ने बोला भाई तुम इमरान खान के धरने में बैठे हुए हो, लिविंग ऑन the as बनाओ। तो कुर्बानियां मैंने आपसे ज़्यादा दी हुई हैं। आप बैठे घर पे, आप चले थे ट्विटर पे ट्रेंड, लेकिन जब इमरान खान ने भाई ने गलत किया, गलत है, गलत है भाई, गलत है, गलत है ना। अब आप बताएं मेरी जगह कोई एक सेलिब्रिटी बताए ना, हमजा अली अब्बासी वहां रुका ना कोई और रुका। मुझे बताएं मेरे अलावा अपने टीवी के शो अपनी रोजी रोटी छोड़ के कौन कर रहा था ये काम? कर रहा था ना। पीटीआई के जो भी ताज़ा ताज़ा नए सपोर्टर आए हैं इनसे पूछें कौन धरने में बैठा हुआ था वहां, कौन धरने में बैठा हुआ था। उसके बाद उसके बाद ये बोलना ठीक है। अब देखें बात सुने, देखें अबे मैं मजाक कर रहा हूँ, बिल्डिंग को बिल्डिंग और ये सारी वाली बातें। और मैं मुझे वैसे इंग्लिश में कहता हूँ हमें बोलनी नहीं चाहिए इतनी, हमें इस पर फ़ख्र नहीं होना चाहिए कि अंग्रेजी आना कोई बहुत बड़ी बात है। अब देखें इमरान खान से हमें इतनी मोहब्बत थी कि हम जलील हुए, ख्वार हुए। ये देखें अब आप मुझे एक बात बताएं खुद, ठीक है, आराम से सोचकर, आराम से सोचना है आपने और आप आराम से बताना है, ठीक है। जब इमरान खान साहब आए, इमरान खान साहब ने मोदी को एक लेटर लिखा, मोदी से मुलाकात करने की बात की। मोदी से जब बात की तो मोदी ने बोला मैं तो बात नहीं करता भाई आपसे अभी, ठीक है। अब ये पर्सनल ईगो आ गई इमरान खान साहब की। मैं इनके साथ टाइम गुजारा ना, इकतीस दिन इनके साथ धरने में रहा हूँ, वहीं इनसे मिलता था तो मुझे पता है इनकी ईगो कितनी हाई हो सकती है। अच्छे इंसान है, प्यारे इंसान है, क्यूट है, हमारे दिल के करीब है, और शिकवा उसी से करेंगे ना भाई जिसको आप कर रहे हैं। शहबाज शरीफ को तो हमने कभी सपोर्ट ही नहीं किया, हमने कभी नवाज शरीफ को नहीं किया, हम तो जिसको कर रहे होते हैं तो उसी से बोलेंगे ना कि भाई वो हमें बताए, जवाब दे। इमरान खान ने बोला इंडिया से ट्रेड बंद। अब मुझे आप बताएं कि ये इंडिया से ट्रेड बंद करना सही डिसीजन और स्टांस है? आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में इंडिया से नहीं है। पहले आपके कमेंट पढ़ेंगे, फिर आप जो कमेंट में उल्टी बात करेंगे उससे बात करते हैं। इंडिया की ट्रेड इमरान खान ने बंद की, क्या ये सही डिसीजन था? आए बताएं। और भाई छुट्टियां ईद के सिग्नल के चौदे, कोई सिग्नल विग्नल नहीं है, ईद की छुट्टी है, मस्ती कर रहे हैं जियोपॉलिटिकल में, हर वक्त सिग्नल सिग्नल। जो कभी तुम लोगों ने कभी मुझे बोला कि वकार भाई अपने टीआरसी ट्वेंटी का एड्रेस दें, हम आपको भेजते हैं, हमने आपकी वजह से इतना पैसा बनाया है। हर वक्त सिग्नल में जैसे मांग रहे हैं, बिरयानी की प्लेट मांग रहे हैं। हाँ भाई बताओ, अबे कोई और भी टॉपिक होते हैं जिंदगी में। मैं अपने फेसबुक पेज हूँ, ग्रुप में नहीं हूँ, मैं ग्रुप में ट्रेडिंग कराता हूँ, मैं अपने सिर्फ ग्रुप में ट्रेडिंग कराता हूँ, यहाँ के नहीं कराता। जी बताएं, ट्रेड बंद होनी चाहिए थी? ट्रेड बंद करना इमरान खान का सही डिसीजन नहीं है। गुलाम भाई कह रहे हैं वकार भाई डोंट क्लीन शेव। मेरी जान, आपने बहन का रिश्ता नहीं कराना मुझसे, मैं चाहे क्लीन शेव करूं या कुछ भी करूं, मैं मुंह पे रॉकेट लगा लूं, मुंह पे मिसाइल लगा लूं, मेरी बातें सुना करो ना यार। आपकी बहन हमारी बहन है, ऐसी एक मुहावरतन मैंने बोला है, ऐसे थोड़ी होता है। शक्ल देख रहे हैं, काम नहीं देख रहे आप, हैं, काम की बात पे नहीं जा रहे। भाई इमरान खान का, मैं पीटीआई का सपोर्टर रहा हूं ना, पीटीआई का हार्ड कोर सपोर्टर। जब कोई आपके सामने कोई बोले, बोलना भाई ना मैंने इमरान खान से कभी टिकट मांगी ना सीट मांगी, मैंने कहा नहीं नहीं भाई, बाद में लोग बोलेंगे कि टिकट मांग ली waqar zaka ने, इलेक्शन में खड़ा हो गया। मैंने कहा नहीं नहीं आप आमिर लियाकत को दे दें, कोई मसला नहीं, जाए। लेकिन आप मुझे बताएं, कश्मीर इशू पे स्टैंड लिया था तो कश्मीर इशू पे स्टैंड लेने के लिए पाकिस्तान का धंधा बंद कर दिया। No but because of Kashmir it is right decision. अच्छा अच्छा, it was correct decision for Kashmir. Kashmir के आजाद हो गया, कश्मीर की आजादी हो सकती थी हमारी ट्रेड बंद होने से। अबे तुम्हारे घर का खर्चा पानी नहीं चल रहा, तुम पड़ोसी के लिए अपने घर का खर्चा पानी और बंद कर दोगे, भूखे मर जाओगे। कश्मीर, अच्छा पहले लॉजिक बताओ, कश्मीर पे क्या असर पड़ेगा इंडिया से ट्रेड बंद करने पे, ये बताओ। नहीं, इमरान खान ने जो ट्रेड बंद की थी उसकी वजह से, उसकी वजह से कश्मीर आजाद हो गया, कश्मीर पे क्या असर पड़ा, चल बता भाई।
अबे जियो पॉलिटिकल का पता नहीं है ना, इसलिए मसला आ रहा है तुम लोगों को। हम पीटीआई के सपोर्टर रहे हैं, हम अपनी नौकरियां छोड़ के गए हैं और रिटर्न में कुछ नहीं मांगा, और डोनेशन जिस तरह खुल खुल के दिए ना, हमें पता है। अब बताएं, it was a good decision. ओह अच्छा, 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 और बताएं। अच्छा, कश्मीर में ऐसा क्या हो रहा है जरा मुझे मैं समझना है। कश्मीर पे क्या होता है, मुसलमानों पे जुल्म, इसलिए आप कह रहे हैं क्योंकि कश्मीर पे मुसलमानों में जुल्म हो रहा था, इसलिए इमरान खान ने जो बंद की वो सही किया, ये कह रहे हैं आप। कश्मीर में जुल्म रुक गया, ट्रेड बंद होने से रुक गया? नहीं नहीं, कश्मीर बंद हो गई, कश्मीर जो है उसमें रुक गया सब कुछ। अबे जिस लीडर को फॉलो करते हैं सिर्फ उसके बारे में नहीं कर रहे होते, सिर्फ उसके बारे में आंखों अंधे बन के नहीं कर रहे होते। इमरान इमी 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 इमरान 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 इमरान। एक जमाने में अल्ताफ अल्ताफ था, भुट्टो भुट्टो था। अबे जो अपना लीडर होता है उसकी गलतियों पे डिस्कस भी करते हैं, सिर्फ ब्लाइंडली फॉलो नहीं करते अंधों की तरह। नहीं एक मिनट, कश्मीर पे क्या हुआ, कश्मीर में किस पे जुल्म हो रहा है जरा बताना। ट्रेडिंग की होगी, जाबिर होए ग्रुप में होती है सारी ट्रेडिंग, यहां हमारी अपनी बच्चों हो रही है, ईद की छुट्टियां हर वक्त ट्रेडिंग नहीं होती क्या पागल। नहीं नहीं, कश्मीर भाई मुझे बताएं ना, कश्मीर जो है उस पे किस पे जुल्म होता है, वह हिंदू है कौन है जरा बताना। इमरान खान ने मुसलमानों पे जुल्म होने की वजह से इंडिया से ट्रेड बंद की, यही कहना चाह रहे हो आप, यही कह रहे हो ना भाई। हम डिस्कस कर रहे हैं ना वेयर इकोनॉमी को क्या क्या मसाइल आए, इकोनॉमी ठीक नहीं हुई तो बर्बाद भी तो हुई है ना। पहले मुझे आप ये बताएं, ब्लंडर ब्लंडर अब मैं आपको बताता हूं, मुसलमानों पे जुल्म की वजह से किया है, मुसलमानों पे जुल्म की वजह से किया है। एक मिनट, इधर आओ इधर आओ। पहले मदीना की रियासत की बात होती है तो मदीना की रियासत में वो बेसिक इकोनॉमी की भी तो बात कर लो। हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी यहूदियों से, ईसाइयों से ट्रेड रोकी, क्योंकि वो बिजनेस, आप जब आप यहूदियों से बिजनेस कुछ खरीदेंगे, पैसे उनके पास जाएंगे, तो वो मुसलमानों पर जुल्म करने के लिए हथियार जो यूज कर रहे थे वहीं से उसमें कंट्रीब्यूशन भी हो गई ना। क्या हमारे नबी ने कभी ये फरमाया कि नहीं, जब तक तिजारत नहीं होगी जब तक ये मुसलमान नहीं होते, जब तक तिजारत नहीं होगी जब तक हिंदू और जब तक ईसाइयों से और यहूदी या नॉन मुस्लिम इस्लाम कबूल नहीं करते, ये रूल क्यों नहीं रखा गया, क्यों तिजारत करते रहे? जब हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरवर कायनात ने कभी ये नहीं बोला कि नॉन मुस्लिम से तिजारत जो है बंद करनी चाहिए, जब जो इतना जुल्म कर रहे हैं, जंगों में इतना वो हमारे शहीद कर रहे थे, तो हम कौन हैं हम कौन है जो नॉन मुस्लिमों से तिजारत रोकें? ये एक पब्लिसिटी स्टंट था सिर्फ लोगों में पॉपुलर होने के लिए। कश्मीर की आजादी, कश्मीर के मुसलमानों के साथ हम हर वक्त खड़े हैं, लेकिन उसका मतलब ये थोड़ी है कि अपना धंधा बंद कर दो, अपने घर की रोजी रोटी बंद कर दो, अपने घर का सत्यानाश कर दो। इंडिया से ट्रेड बंद करने से हमारा नुकसान हुआ है, इंडिया का नहीं हुआ। इंडिया से जो एग्रीकल्चर का बीज आता था वो सस्ता मिलता था, अब वो बीज बाहर से आने लग गया, महंगा मिलने लग गया। इंडिया से रॉ कॉटन आती थी जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री को मिल रही थी, जो टेक्सटाइल आज इतनी बूम कर रही है, बांग्लादेश से अभी भी पीछे क्यों है? इसलिए कि बांग्लादेश को रॉ मटेरियल मिलता है इंडिया से और हमारा रॉ मटेरियल आता है दूर से। जब रॉ मटेरियल ही दूर से आएगा तो फिर इतना बड़ा डिसीजन, इसमें फायदा क्या था? ना कश्मीर के अंदर जुल्म रुका, ना कश्मीर के अंदर कोई और प्रॉब्लम हुई, ना कश्मीर की आजादी के अंदर थोड़ा सा कुछ चेंज आया, ना इंडिया ने अपना स्टांस चेंज किया इंडिया कश्मीर से। और कश्मीर की बात करते हो तो ये वाली बात सुन्नत रसूल है भाई, आप नॉन मुस्लिम से भी तिजारत नहीं बंद करते, बिजनेस नहीं बंद करते। चाइना जो है,
Shuhaib Anwar sent 100 stars.
Thank you आपने स्टार भेजे। चाइना के साथ इंडिया की लद्दाख में इतनी हुई है, चाइना ऐसे थप्पड़े मारता है इंडिया को, टपा टप टपा टप टपा टप, सुबह शाम जो है चाइना चमेटे करा रहा है लद्दाख में, इतनी लड़ाई हो रही है। क्या इंडिया ने चाइना से तिजारत बंद कर दी? क्या इंडिया ने बांग्लादेश से तिजारत बंद कर दी? रशिया जो है, रशिया से पाकिस्तान एक रुपए का फायदा नहीं ले सका, एक रुपए का फायदा, ना क्रूड ऑयल लिया, ना स्टील मिल के लिए कोयला लिया, ना वहां से जो है कोई ऐसी चीज नेचुरल गैस का कोई डील कर सके। इंडिया ने इतने बुरे हालात में अमेरिका से भी बनाए रखी, रशिया से भी बनाए रखी। रशिया से 25% डिस्काउंट पे क्रूड ऑयल ले रहा है। ये देखो मेरे भाई, ये देखो, ये देखो, 25% crude oil India from Russia. पता है नहीं, बस जिए भुट्टो, जिए अल्ताफ, जिए इमरान, आगे पीछे कुछ नहीं पता, बस अंधों की तरह सपोर्ट करना है, दूसरे की गलतियां नहीं देखनी। ये देखो, ये क्या है,
Arslan Ali sent 100 stars.
ये मुझे आप बताएं जरा एक मिनट, ये आप मुझे बताएं भाई, ये पाकिस्तान में इमरान खान जब वहां गए थे तो इस किस्म की कोई डील ही करके आ जाते। इंडिया रशिया से ऑयल परचेज कर रहा है, ठीक है, और करता जा रहा है क्रूड ऑयल। भाई ये हमारे भी लोग कर सकते थे, हमारे लोग डील क्यों नहीं कर, क्रैक कर पाते हैं? आप सिर्फ इस बात को याद रखें, तिजारत बंद नहीं होती। तिजारत जब यार हमारे, जब मैं कहता हूं जब जिसके लिए हमारी जानें कुर्बान, हर चीज कुर्बान, जब हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी तिजारत बंद नहीं की यहूदियों से। यार कोई मौका है जब आपने बंद की है? कमेंट सेक्शन में बताओ, कभी आपने सुना कि बंद की हो तिजारत? कभी ये कहा हो कि जब तक ये इस्लाम कबूल नहीं करेंगे तिजारत नहीं करेंगे? पहले जरा मुझे बता दो आप। नहीं मुझे आप एक मिनट बताएं, ये हुआ है?
अबे भाई इंडिया से ट्रेड करने की बात बताओ ना, अबे इंडिया से ट्रेड करने की बात बताओ। इंडिया से ट्रेड बंद करने से हमारा नुकसान हुआ नहीं हुआ? अगर कश्मीर को आजाद कराना है तो उसके लिए फॉरेन पॉलिसी आपकी अच्छी, अगर कश्मीर को आजाद कराना है तो आपको फॉरेन पॉलिसी अच्छी करवानी चाहिए ना मेरे भाई। आपकी खारजा पॉलिसी अच्छी होनी चाहिए, आपके यूरोप अमेरिका हर एक से ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, और फिर आप यूनाइटेड नेशन में प्रेशर डालते हैं ना कि कश्मीर को आजाद कराएं। हमारी दुकान, अबे एक मुझे बात बताओ, तुम्हारे अब्बू कारोबार कर रहे हैं, पड़ोसी में, पड़ोसी में किसी की औरत का चक्कर किसी और से चल जाता है, किसी और से चल गया, किसी और से अगर चल गया तो क्या तुम्हारे अब्बू ये बोलेंगे उस घर में क्योंकि तबाही चल रही है तो हम उससे बिजनेस नहीं करेंगे? अबे कैसी बात कर रहे हैं भाई, कैसी बात कर रहे हो? इंडिया से एक बंद करने के बजाय आपको डिप्लोमेटिक अपने अफेयर्स को अच्छा करना चाहिए था। क्या ये फॉर्मूला आपको किसी तरह सही रखता है? सिर्फ मुझे बता दो जी, इंडिया से हम तिजारत बंद करते हैं, इंडिया से क्यों तिजारत बंद करते हैं भाई? चाइना से इंडिया क्यों नहीं बंद करता तिजारत? चाइना से क्यों नहीं बंद करता? और नबी की सुन्नत है तिजारत बंद नहीं होगी, क्यों बंद हुई तिजारत? क्यों बंद होगी तिजारत भाई? आप कहते हैं जी हमारा पैसा वो यूज करके कश्मीरियों पे लगाते हैं। अबे भाई तो क्या नबी ने, नबी, नबी से ज्यादा पता है आपको?
Rabia Haroon sent 145 stars.
नहीं, नबी से, नबी से ज्यादा पता है आपको? नबी ने जो इकोनॉमी सिस्टम दिया है उससे ज्यादा आता है तुम लोगों को? है जो हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सिस्टम दिया है, आपको लगता है, आपको लगता है उससे बेहतर कोई जानता है?
Muhammad Jawad sent 100 stars. We want to see our Pakistan region letter P region letter K better, no more time for bad policy.
है? नहीं, पहले आप मुझे एक बात बताएं कि आपको लगता है कि ज्यादा पता है? स्मॉल बड़ी, अबे स्मॉल इकोनॉमी है तो इंडिया से बंद करेंगे क्या? है इंडिया से बंद करेंगे? जियोपॉलिटिकल सिचुएशन का कुछ पता है? मेरी चाहे लड़ाई हो जाए इंडिया से, मेरी इसराइल से लड़ाई हो जाए, मैं तिजारत बंद नहीं करूंगा। तिजारत क्यों बंद करें? मेरे नबी की सुन्नत नहीं है, मैं कौन होता हूं भाई बंद करने वाला? मैं तो फॉलो करूंगा जो मेरे नबी ने मुझे सिखाया है। जो हमें सिखाया गया है हम वो फॉलो करेंगे या अपनी कोई मारेंगे? मदीने की रियासत बना रहे तो मदीने की रियासत बनाने में हम शहबाज शरीफ को तो भाई मैं किसी खाते में नहीं रहता, मैं उसकी बात करूंगा जिसके लिए मैंने नौकरी छोड़ी, जिसके लिए जाकर मैं वहां बैठा, धरनों में ख्वार हुआ, जिसके लिए मैं लड़ता रहा, एमक्यूएम से पिटता रहा, क्या मैंने कराची में नहीं किया? तो मैं उससे बात करूंगा। शहबाज शरीफ उनको हमने सपोर्ट ही नहीं किया तो हम किस किस किससे बात करें? क्या उनके धरनों में जाके हम बैठते हैं? जिसके धरने में बैठ रहे हैं हम उससे पूछेंगे आपने इंडिया से ट्रेड बंद क्यों की थी? आप सिर्फ बताएं, अब तो आप प्राइम मिनिस्टर नहीं है, बताएं ना। अबे पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री की मां बहनें कर दी, राइस एक्सपोर्ट के ऊपर क्या किया है? राइस एक्सपोर्ट के टाइम पे राइस को अगर इंडस्ट्री का दर्जा देंगे तो मुल्क तरक्की करेगा, तो मुल्क तरक्की करेगा ना। आप मुझे बताएं, मदीने की रियासत की बात करने वाले कैसे भूल गए कि आखिरी नबी हमारा जब नहीं, हमारे आखिरी नबी ने कभी बोला है? कभी बोला है? सिर्फ ये मुझे बताओ। गुस्सा चढ़ता है यार, बेवकूफ बना रहे हैं सिर्फ अपने पब्लिसिटी स्टंट के लिए कि देखो मैंने कश्मीर के लिए वहां बात कर दी। क्या मतलब कश्मीर से, कश्मीर की आजादी के लिए वहां फौज भेजनी चाहिए, वहां जाके यूनाइटेड नेशन में लड़ना चाहिए, या जाकर इंडिया से ट्रेड बंद कर दी? ट्रेड बंद है भाई हमारी, क्या मतलब ट्रेड बंद है? क्यों ट्रेड बंद है? कभी बोला कहीं इस्लाम में किसी जगह पर भी ये बोला गया यहूदियों से ईसाइयों से ट्रेड बंद की जाए? बताओ मुझे, सुन्नी शिया वहाबी जो भी अभी सुन रहा है बताए मुझे।
कहीं बोला है? तो अंधों की तरह हम नहीं फॉलो करेंगे, हम नहीं, हम अल्ताफ हुसैन के फॉलोअर की तरह नहीं है कि वो खून कर दे, कत्ल कर दे, जियो अल्ताफ, नहीं। हम अगर इमरान खान को फॉलो करते रहे, उसके लिए ख्वार होते रहे, तो हम सवाल करना भी बनता है। हमारे सवाल का जवाब दो, इंडिया से ट्रेड बंद क्यों की तुमने? सारी ट्रेड की ऐसी तैसी भेड़ दी थी। और ये सुन तो सुन्नत क्यों नहीं फॉलो की आपने? एक कोई फायदा बताओ इंडिया से ट्रेड बंद करने का, एक एक फायदा। हम इंडिया हमसे कुछ नहीं खरीदता, हम खरीदते हैं। किसानों के बीज वहां से महंगे आते हैं, किसानों के बीज वहां से जो महंगे हैं, अब ये किसानों के बीज जो हमें महंगे पड़ रहे हैं, क्यों पड़ रहे हैं? क्योंकि हम इंडिया से तिजारत बंद करके बैठ गए। ठीक है, बांग्लादेश को हराने का एक ही तरीका है कि रॉ मटेरियल हमारे पास सस्ता आना शुरू हो। ये भाई बंद करने से क्या फायदा वो बताएं मुझे, कोई एक बात बताएं। पॉइंट ये है यार, नुकसान हमारी इकोनॉमी पहले ठीक नहीं चल रही, और ये असद उमर और ये बाकी लोगों ने 20 साल से पीछे पड़े हुए हैं, 20 साल से पीछे पड़े हुए हैं। इनको इनको नहीं चाहिए था कि पहले से तैयारी करके आए कि किस तरह चलना चाहिए। दो मिनट में हमें था भाई 20 साल से पड़े हुए हैं तो लाजमी तौर पर कुछ ना कुछ तो ये तैयारी करके आए होंगे, कुछ ना कुछ तो है। और मैं कौम पे देखता हूं, हम बेवकूफ फॉलोअर नहीं बनेंगे, हम बेवकूफ फॉलोअर नहीं बनेंगे। हम सवाल पूछेंगे इमरान खान से, अब प्राइम मिनिस्टर नहीं, अब बताएं क्यों आपने किया इस तरह, क्यों आपने किया इस तरह? अरे मुल्क में यहां पैसा नहीं आ रहा, कुछ नहीं आ रहा, उल्टा बंद कर दी इंडिया के साथ। भाई ट्रेड क्यों बंद करें? कहते हैं इसराइल से ट्रेड नहीं करनी चाहिए। क्यों नहीं करनी चाहिए? हमारे नबी ने मना किया है, मना किया है, हैं? किस तरह मना किया है? किसी इमाम ने मना किया है? बिला वजह फालतू में जी नहीं, हम उनके साथ काम नहीं करेंगे। दुनिया में सबसे ताकतवर और इंटेलिजेंट कौम इस वक्त इसराइल है, तो उससे दोस्ती करके उसे सीखेंगे या उससे भी लड़ेंगे? इससे भी ट्रेड नहीं करेंगे, उससे भी ट्रेड नहीं करेंगे, यहां भी नहीं जाएंगे, ये भी। अबे क्या करने आए हो दुनिया में? दीनों दुनिया साथ लेके चलने की बात हुई है, ये नहीं बोला कि सबको काट दो, सबको तबाह कर दो। इकोनॉमी की मां बहनें करके चले गए हैं और अब कह रहे हैं जी पूरे मुल्क में सिविल वॉर शुरू करवा दें। सत्याना, आपको पता है इलेक्शन में कितने पैसे लगते हैं? ये जो बार बार इलेक्शन इलेक्शन कर रहे हैं, इलेक्शन में कितने पैसे लगते हैं? कितने पैसे लगते हैं? कितने पैसे लगते हैं इलेक्शन में पता है आपको? एक इलेक्शन पाकिस्तान में करवाने के लिए 440 बिलियन रुपीस लगते हैं। क्या मतलब हम हर हर दफा हमारी जेबों से टैक्स का पैसा चल, चला चलता जाए, हैं चलता जाए। हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों को गालियां नहीं दी, कभी यहूदी को गाली नहीं दी, कभी ईसाइयों को गाली नहीं दी। लोगों के दिलों को जीतना सीखो, लोगों को गाली देना नहीं सीखो। दूसरे मजाहिब के लोगों को, हिंदू हो, क्रिश्चियन हो, कोई भी हो, उनके दिलों को जीतना सीखो। ये जो बात कहते हैं ना लानत है लानत है, अबे क्या तुम मुझसे आगे निकल जाओगे? कभी वो लानत देते हैं? लानत देनी है तो अपनी दौलत बढ़ा के दो, लानत देनी है तो सच्चे मुसलमान बन के अपने बैंक बैलेंस को इतना बढ़ाओ कि इसराइली बोले नहीं यार ये क्या जबरदस्त बिजनेसमैन है, क्या सादिक और अमीन बन के तिजारत करता है।
ये है सुन्नत। ये जो तुम लानत भेज रहे हो तो ये कौन सी सुन्नत फॉलो कर रहे हो भाई? तिजारत बंद कर दे, ये कौन सी सुन्नत है? कौन सी सुन्नत फॉलो कर रहे हो? बकवास लगा के रखी हुई है। दुनिया कहां से कहां जा रही है, यहां दो रुपए की इकोनॉमी करके रख दी है। सिविल वॉर की तरफ हम जा रहे हैं, ये भी धरना दो, बार बार धरना दो, धरने देते रहे हर वक्त। अपने घरों में आराम से बैठे हुए, इसी की गाड़ियों में घूम रहे, हम जी धरने देते रहे, हर वक्त हम धरने देते रहे। अबे हम यहूदियों पे लानत भेजते हैं, लानत है, छे, यू क्या कहते हैं, इसराइल के ऊपर लानत भेज के इसको शेयर करें। अबे दुनिया में किसी कौम में ये होता है, लानत भेज के शेयर करें? उन्हीं के यहूदियों के बनाए हुए प्लेटफॉर्म पर आकर वही अपनी फेसबुक की आईडी बनाए, लानत भेज के शेयर करें। ये कौन सी सुन्नत फॉलो कर रहा है भाई तू? कौन सी सुन्नत चल रही है भाई? क्या देख रहा है? किसको फॉलो कर रहे हो भाई? मुझे तो लगता है तुम लोगों के अंदर कोई इल्यूमिनाटी आके बैठ गया है जो सुन्नत भूल चुके हो सारी। कभी हमारे नबी ने किसी को गाली नहीं दी, लोगों को अपने इखलाक से जीते हैं। इखलाक से जीतोगे ना भाई, इखलाक से जीतोगे या लानत भेज के शेयर करें? इसको लानत भेज के शेयर नहीं करना तो अल्लाह का अजाब नाजिल होगा इस यहूदियों पे लानत भेज के। अबे अबे कौन ढक्कन दिमाग वाले हैं यार। अच्छा फिर कहते हैं जी इमरान खान के एडवाइजर जो है वो ठीक नहीं थे। तो भाई इसका मतलब ये मान ले इमरान खान कि उसकी टीम सिलेक्शन बुरी है। टीम सिलेक्शन बुरी है ना, इसका मतलब इमरान खान को टीम सेलेक्ट करना नहीं आती। किसी ने जबरदस्ती तो नहीं कहा था कि शहबाज गिल जैसे ढक्कनों को आप एडवाइजर बनाए। इतना ढक्कन, दो नंबर, इतनी कोई घटिया लैंग्वेज इस्तेमाल करने वाला, ओ भाई इतनी घटिया रंडी बोल रहा है, कह रहे रंडी है वो जो जिसका हस्बैंड मर जाता है उसको रंडी कहते हैं। यार क्या घटिया, इतनी नीच लैंग्वेज बोलने वालों को आपने रख लिया। मैं अब शर्मा जाता हूँ, मैं इतनी घटिया बातें करता हूँ, मैं शर्मा जाता हूँ इसको देख के। भाई यार ये नेशनल टीवी पे क्या बोल रहे हैं, रंडी ऐसी होती है, रंडा ऐसे होता है, ये क्या मतलब, क्या मतलब, क्या मतलब, मतलब ये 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 दुरुस्त है। इसका मतलब ये कि टीम की सिलेक्शन नहीं करनी आती इमरान खान को। सबसे पहले इमरान खान को अगर वापस आना है, एडवाइजर चेंज करो। इमरान खान को सब जाके बोलो change your advisers right now, otherwise तुम अगर दोबारा आ भी गए तो तुम दोबारा फिर फंस जाओगे, दोबारा बर्बाद हो जाओगे, दोबारा तबाह हो जाओगे। मैं कह रहा हूं अभी लिखो सारे चेंज योर एडवाइजर्स। ये भाई ये ट्रेंड चलाओ। फालतू में इमरान खान को उल्टे पुल्टे मशवरे देके एक शरीफ इंसान को, यार मैं तो पर्सनैलिटी से इंप्रेस हूँ, मैं तो कहता हूँ मुझे, मैं दो लोगों का फ़ैन हूँ, मैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो और इमरान खान, मैं इनका फ़ैन हूँ। जितने काम इमरान खान ने किए हैं दिल से इज्जत है, हमेशा इनके साथ खड़े हैं। सिर्फ इनके साथ एडवाइज़र इतने घटिया हैं, इतने घटिया हैं कि यार मैं बता नहीं सकता। फैजानुल हक, अब यार ऐसे ऐसे मैं आपको बताऊं, उनकी लैंग्वेज ऐसे लगती है, वो स्टेज ड्रामा चल रहा है जिसके अंदर वो इस तरह की जोक्स नहीं होते, वो तो इतना काला लग रहा है तो क्या हो गया भाई, तू इतना काला लग रहा है कि अगर माँ के पेट में थोड़ी देर रुकता ना चरस बन के बाहर आता। <laughs> मतलब हमारे टैक्स के पैसे पे इमरान खान साहब ने जुगतबाज जैसी एक एडवाइज़र बना दी है। इमरान खान साहब को सब जाके लिखें, change your advisers, you don't change it. ये ये सब मिले हुए हैं, मैं बताऊं, ये जितने इसके साथ एडवाइज़र्स हैं ना, ये सारे पीएमएलएन और इनसे मिले हुए और इमरान खान को गलत मशवरे दे दे के गलत तरफ लेके जा रहे हैं। इनमें से कोई सगा नहीं इनका। इमरान खान ने यूथ की जमात बनाई थी, हम सबको आप एडवाइज़र बनाओ, हम सबको अपने साथ रखो, ये घटिया लोगों को कटाओ, हमें आपसे कोई पैसा और कोई सीट नहीं चाहिए, हम आपको सही मशवरे देंगे। और आप अपने जितने भी ये लेके टुचपुचे घूम रहे हो ना, इनको साइड करा के अपने एडवाइजर चेंज करो। बताओ मैं सही बोल रहा हूँ नहीं बोल रहा? पीटीआई को वापस आना है तो एडवाइजर नहीं चेंज करने चाहिए? आप मुझे बताएं। नहीं, आप मुझे बताएं पहले। ग्रुप का सिस्टम बता दो एक बार। ओके जी, ग्रुप का सिस्टम बता देते हैं। आए, ये देखें जी, जहां आप ये देख रहे हैं लिंक, इसको आपने क्लिक करना है और क्लिक करके आपने ज्वाइन कर लेना, ठीक है। ज्वाइन करने के बाद मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, बड़ी सिग्नल देखूँ कोई मज़े का बन रहा है, रुको एक मिनट, एक मिनट भाइयों, अबे मेरा सांस खुल जाता है, तिजारत रोक देते हैं यार, कहते नहीं उनसे तिजारत नहीं करनी। जब रोका ही नहीं किसी ने तो तिजारत क्यों रोकेगी भाई? इसराइल से तिजारत नहीं करेंगे, अबे लानत भेज के शेयर करें, लानत भेज के क्यों लानत भेज के शेयर करें भाई? हम उन्हें पैसों में हराएंगे, हम उनसे ज़्यादा पैसे कमाएंगे, दुनिया में इन्वेंशंस करेंगे, उसमें हराएंगे। ये किसने बोला लानत भेज के शेयर करें, लानत भेज के शेयर करें? उससे आज़ाद हो जाएगी पैलेस्टाइन, और पैलेस्टाइन आज़ाद हो के कौन सा पाकिस्तान को मान लेना है? अब मैं आपको ग्रुप का बता रहा हूँ, ग्रुप में क्या करना है भाई। ये देखो भाई, पेपर पेन पकड़ लो जो लोग अभी ग्रुप ज्वाइन कर रहे हैं, ठीक है। हटा दी मेरी यार एकदम सारा जियो पॉलिटिकल एक तरफ हो गया। रेडी, ये देख लो। अस्सलाम वालेकुम न्यू कमर्स, कैसे हैं आप लोग? कोई टेंशन नहीं है, crypto का कुछ नहीं पता, डार्क वेब का नहीं पता। पहली चीज़ आपने क्या करनी है, देखो उल्टे हाथ पे लिखा हुआ है गाइड, इस पर क्लिक कर दिया। गाइड पे क्लिक करोगे तो सबसे पहली वीडियो इंट्रोडक्शन की, इसको ज़रा गौर से एक चीज़ समझ लो। यहाँ पर आपने स्क्रॉल किया, वीडियो तो देखी, लेकिन इसकी सारी डिटेल्स पढ़नी है। यहाँ वॉलेट कौन सा बनाना है, वेबसाइट कौन सी है जहाँ पर पहले अकाउंट बनाने हैं, पैसे नहीं लगाने पहले ये। और सबसे अहम ये है जो लिखा है ना for advance technical analysis course, in videos को आराम से देखना है, एक महीने में आराम से ख़त्म हो जाएंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा कंप्यूटर का नहीं पता, बिल्कुल भी कुछ नहीं आता, तब आपको बहुत मैक्सिमम जो टाइम लगना चाहिए वो एक महीना है। वैसे तो आप एक दिन में भी ख़त्म कर सकते हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। इन वीडियोस को सारा देखना है। और ये देखो, ये सारी वीडियोस दी हुई हैं कि पाकिस्तान में, अमेरिका में कहीं भी कैश आउट कैसे करना है। इस तरह डिज़ाइन किया गया है कि हर बंदा, चाहे वो बारह साल का है, चाहे वो बहुत ट्रेंड है, उसके लिए आसान हो गया यार, जल्दी जल्दी पढ़ ले। ये वीडियोस नहीं देखेंगे, नहीं समझेंगे तो आपको डार्क वेब कभी समझ नहीं आ सकती। इनको देखना ज़रूरी है। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई एक ही वीडियो में आपको डार्क वेब समझ आ जाए। एक दुनिया की ऐसी चीज़ें जो आती कम लोगों के, आप एक ऐसी सी चीज़ सीखने की तरफ जा रहे हैं जो दुनिया में बहुत कम लोगों को पता है, तो भाई उस पर टाइम तो लगाओगे ना। तो सबसे पहले आपने ये जो उल्टे हाथ पे गाइड था यहाँ जाना है, इसमें कुछ समझ नहीं आ रहा, आपने यहाँ लिखना है यार फ़लानी वीडियो मैंने देखी उसमें मुझे ये समझ नहीं आया, गाइड के अंदर फ़लानी वीडियो मैं देख रहा था इंट्रोडक्शन में, वो मुझे समझ नहीं आया, प्लीज़ मुझे बता दे। तो सारी कम्युनिटी हेल्प करेगी आपकी, हमारी टीम पूरी हेल्प करेगी आपकी। और उसके साथ याद रखें यहाँ सामने लिखा है फीचर्ड, आपने यहाँ नीचे जाकर जो भी लोग पोस्ट कर रहे हैं ना अपने सवाल, उन पे टाइम नहीं लगाना, सारा टाइम ज़ाया हो जाएगा आपका। आपने लिखा ये फीचर्ड, इस फीचर्ड में लिखा होता है कि bitcoin की क्या अपडेट है, कीमत कहाँ से कहाँ तक पॉसिबली जा सकती है, ठीक है। और अगर नई अपडेट नहीं आ रही इसका मतलब वही पुरानी अपडेट में bitcoin अभी घूम रहा है। तो बार बार अगर आप कहेंगे ना bitcoin की अपडेट बता दो, यहाँ जैसे लिख रहे होते हैं ना बाज़ bitcoin की अपडेट, ये नहीं लिखना आपने, इसमें लोग गलत अपडेट दे देंगे। आपने सिर्फ फोकस करना है फीचर्ड पे, ठीक है। ये फीचर लिखा हुआ टीम टेन अप से जो पोस्ट हुआ है, इस पे आपने सिर्फ ध्यान देना है। यहीं पर सिग्नल आते हैं, यहीं पे crypto के सारे सिग्नल दिखाए जा रहे होते हैं। सिग्नल के लिए भी आपने फीचर्ड को देखना है, अगर नहीं आया तो इसका मतलब कोई नई चीज़ नहीं है। फिर बता रहा हूँ, गाइड में जाके इंट्रोडक्शन एक ही वीडियो है, एक वीडियो में ही सारी डिटेल्स दी हुई हैं। इन तमाम वीडियोस को आराम आराम से देखें, जैसे नेटफ्लिक्स की सीरीज देखते हैं, जैसे बाकी गॉसिप सेशन देख रहे होते हैं। नहीं समझ आ रहा तो टेक इट ईजी, आसान नहीं है, लेकिन समझ गए तो इतना माल बनाओगे कि कभी ज़िंदगी में कोई जॉब नहीं करनी पड़ेगी। तो मैं आपको फिर बता रहा हूँ, गाइड की पहली वीडियो देखनी है। और अगर टाइम हो आपके पास तो लाइव सेशंस होते हैं जिसमें स्पॉट ट्रेडिंग के सिग्नल दिए जाते हैं, जिसे स्कैल्प कहते हैं। मंडे से लेके फ्राइडे, सैटरडे संडे छुट्टी होती है, 10 बजे और रात 11 बजे, और रात को 1 बजे मेटावर्स, एनएफटी और इंटरनेट की दुनिया में प्रॉपर्टी कैसे खरीदनी है उसके हवाले से सिखाया जाता है। देखो यार, पैसे नहीं लगाने, आपने सिर्फ डेमो ट्रेडिंग करनी है। डेमो का मतलब ये होता है कि ये पेपर पे लिख लिया कि हाँ यार अगर मैं 10 बजे ये सिग्नल उठाता या 11 बजे उठाता तो कितना मेरा फ़ायदा होता। आराम से चलना है, जल्दी नहीं करनी, ईजी होके चलना है। मैक्सिमम 2-3 महीने में आप तैयार हो जाएंगे इन्वेस्टमेंट करने के लिए। उससे पहले अगर इन्वेस्ट करेंगे तो यार बहुत नुकसान होगा। मेरी रिक्वेस्ट है, अल्लाह ताला हम सबको हलाल प्रॉफिट बनाने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला आप सबको जल्द से जल्द ट्रेन कर सकें ताकि हम डार्क वेब के कॉन्टेस्ट में अगस्त के एंड में जा सकें। अस्सलाम वालेकुम।
अच्छा भाई देखो दोस्तों, ये मैं आपको एक चीज़ बताऊं, एक काम में भी करना है। हम सब इमरान खान से प्यार करते हैं ना, जब भी हम उसके बारे में डिस्कस भी कर रहे हैं। मैं ये लिख रहा हूँ यहाँ भी, ठीक है। और let's do a live, it's time to change your advisors advisors ये मैं यहाँ लिख रहा हूँ, सारे लोग ज़रा यहाँ आ जाएं ट्विटर पे, सब लोग रीट्वीट करेंगे और इमरान खान साहब को टैग करके लिखेंगे। यहाँ पर आपने लिखना है, सही है भाई, रेडी यहाँ पर आने के लिए? पहले बताएं मुझे, सब लोग आ रहे हैं भाई ट्विटर वाले पे, वो तो मुझे बताएं, आने लग जाए भाई फौरन। इलेक्शन में खड़े होंगे भाई, क्यों नहीं होंगे? हाँ, यहाँ पर आ जाओ सारे, आओ जरा सब लोग रीट्वीट पे रीट्वीट और टपा टप टपा टप बोलो। अब तो सुन लो waqar zaka की, crypto में तो सुनी नहीं आपने, इंडिया की ट्रेड में सुनी नहीं, अब सुन लो मेरे भाई। आओ सब लोग आओ जरा रीट्वीट, यहाँ रीट्वीट पे क्लिक करना है, यहाँ लिखना है अपने एडवाइजर्स को फ़ौरन चेंज करें आप, ये हम जैसे लोगों को लाएं, फ़ौरन ज़रा टपाटप करने लग जाएं, फ़ौरन टपाटप लिखें भाईजान आप इमरान खान सुपर अच्छा बंदा है, प्यारा बंदा है, खूबसूरत बंदा है, दिल का अच्छा बंदा है, सिंसियर है, सिर्फ टीम बुरी है, टीम चेंज करो, यूथ के लोग लेकर आओ, टीम चेंज करो भाई, पैसा चाहिए लगाते हैं हम। जहांगीर तरीन क्या मेरे पौका, क्या जहांगीर तरीन लगाते हैं पैसे जितने उनके पास है हमारे पास भी है, लेकिन बदतमीजी नहीं चाहिए ना कि इंडिया से ट्रेड बंद, इससे ट्रेड बंद, ये नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए। पूरी crypto कम्युनिटी, आज मैं अगर टी आर सी ट्वेंटी का यहाँ पर एक एड्रेस डालूँ ना कि भाई हम इमरान खान के लिए नेक्स्ट इलेक्शन के लिए चैरिटी जमा कर रहे हैं, crypto कम्युनिटी इतने पैसे देगी और ब्लॉकचेन पे सब सामने नजर आ रहा होगा ना, कोई हिला भी नहीं सकता, चीटिंग भी नहीं कर सकता। लेकिन भाई पहले एडवाइजर चेंज करो, यूथ को लेकर आओ, यूथ के इतने लोग हैं उनको लाओ, ये बुड्ढों से तो निकलो यार, सत्यानाश किया भाई इन्होंने। सारे लोग आके जरा इस पर रीट्वीट मारे, उर्दू में लिखो, इंग्लिश में लिखो, हर जगह लिखो, उर्दू में लिखो, इंग्लिश में लिखो, इसको कन्वर्ट कर लो ना। It's time to change your advisers. फौरन लिखो, फौरन फौरन लिखो, फौरन बोलो रेहान अल्लाह वाला आपका एडवाइजर होना चाहिए, waqar zaka आपका एडवाइजर होना चाहिए, आज़ाद चाय वाला आपका एडवाइजर होना चाहिए, ये तीन लोग आपके एडवाइजर सबसे पहले होने चाहिए। पता नहीं किनको आपने हायर कर लिया, किनको आपने रख लिया, थके हुए लोगों को रखा हुआ है, सत्यानाश किए जा रहे हैं इमरान खान की पर्सनैलिटी का, सारे सादिक और अमीन होने की चीज़ को खत्म करके रख दिया, थक बिल्कुल ही टोपी ड्रामा कर दिया। सारे लोग आ गए ट्विटर पे। भाई आप इनको इनको बोलो, आप सबसे पहले सब जो है ना बिल्कुल आपको बर्बाद वही कर रहे हैं, सबसे पहले वही करो, सबसे पहले लिखो, सबसे पहले ट्विटर पे आओ, ट्विटर पे आओ, ट्विटर पे आओ, ऐसे नहीं काम चलेगा। मैं बता रहा हूँ इस वक्त एडवाइजर ही का सारा चक्कर है, उन्हीं ने उल्टी पुल्टी चीज़ें बोल बोल कर बोल बोल कर सत्यानाश कर दिया। मैंने नहीं ब्लॉक किया उस्मान खटक भाई, यार उस्मान खटक को हटा दो, सारे लोग पहुंचो जरा यहाँ पर, पहुंचो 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 ट्विटर पे, ट्विटर पे आओ सारे, ट्विटर पे आओ, धमाल मचा दो। ईद का तीसरे दिन है, तीसरे दिन की छुट्टी खत्म हो जाएगी। जहाँ वीडियो देख रहे हैं वहीं लिंक दिया हुआ है, तो डार्क वेब और ये तमाम चीज़ों के शुरू करने से पहले कोर्स खत्म कर लें, कोर्स नहीं खत्म करेंगे तो कुछ समझ नहीं आएगा। आराम से करें, भी टाइम है। जहाँ वीडियो देख रहे हैं वहीं पर क्लिक करते जाएं। हमें इमरान खान को अगर वापस लाना है तो एडवाइज़र चेंज करवाने पड़ेंगे। क्या ख्याल है आप लोगों का? उस्मान खटक को हटा दो भाई, उस्मान खटक को हटा दो। क्या कहते हैं आप इंस्टा वालों, आप क्या कहते हैं? हैं इंस्टा वालों शेयर करते जाएं, इंस्टा वालों फ़ौरन टपाटप टपाटप शेयर करते जाएं, जस्ट ज्वाइन, जस्ट ज्वाइन। और हमारे पास गंजी स्वैग भी बिल्कुल होना चाहिए, अगर वो आना चाहे तो उसे ले लो भाई। रीट्वीट टपा टप टपा टप टप, भाई किसको लगता है नहीं एडवाइजर सही है इसके इमरान खान के? तो भाई एडवाइजर के लिए तो उसको सिलेक्शन करनी है ना, एडवाइजर, एडवाइजर के नाम चेंज कराओ इनके, सारे उल्टे पुल्टे रखे हुए हैं। अब देखो ना, इसके ऐसे एडवाइजर हैं जिन्होंने crypto को ही हराम करार दे दिया था। अबे bitcoin में ही पैसे लगाते हैं, आज इकोनॉमी कहाँ से कहाँ पहुंच जाती, यार नाज करके रख दिया सपोर्ट। अबे भाई जिसको सब, अब देखो ना, अगर मैं गलती करूंगा तो मुझे सपोर्ट करते हो तो तुम मुझसे शिकवा करोगे ना कि यार वकार भाई आपने कहा था कल ये सिखाएंगे वो सिखाएंगे, अभी तक हुआ नहीं, कैसे बोलते हो? आप उसी से ये बात करते हो जिससे मोहब्बत करते हो, जिससे मोहब्बत नहीं है अब हमसे क्यों बात करें? सारे घुसो इसको, इस ट्वीट को इतना वायरल करना है। देखो ना, 600 लोग देख रहे हैं, 600 तो अभी रीट्वीट टपाटप हो जाने चाहिए, रीट्वीट पे रीट्वीट, रीट्वीट पे रीट्वीट, टपाटप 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 मेरा भाई। अरे मैं हर वक्त एक्टिव रहता हूँ। एक्टिव रहने का सिर्फ एक तरीका है, आपने सिगरेट नहीं पीनी, शराब नहीं पीनी। जैसे आप पियेंगे ये, ये एनर्जी नहीं आ सकती। अल्लाह ताला बड़े बोल से बचाए। सिगरेट अगर तुम लोग पीते हो तो ये एनर्जी नहीं आ सकती तुम में। शराब पीते हो तो फिर तो बिल्कुल ढीले हो जाओगे। हाँ कभी तुमने ट्राई कर लिया, ये नहीं होता कि बहन उसी में डूबे हुए। सिगरेट तो सबसे बड़ा, सिगरेट जब तक नहीं छोड़ोगे जिंदगी में टेम्पो होगा ही नहीं वो वाला। बिल गेट्स सिगरेट पीता है, मार्कस मार्क जकरबर्ग पीता है, है डोनाल्ड ट्रंप शराब नहीं पीता। आपको पता है ये बात, डोनाल्ड ट्रंप शराब नहीं पीता, कितना अयाश है लेकिन शराब नहीं पीता। भाई दुनिया में तरक्की के लिए इस तरह की एनर्जी रहने के लिए सबसे पहले सुट्टेबाजी छोड़नी पड़ती है। मैं कह तो रहा हूं, मस्जिद नबवी के आसपास जिस किस्म की घटिया हरकत हुई है, अल्लाह माफ करे और उसको जस्टिफाई कर रहे होते, नहीं नहीं उसके यहाँ नहीं, वो यहाँ है, वो यहाँ नहीं आए। अबे उम्रा करने गए हो और वहां चोर चोर के नारे मार रहे हो। ये सिर्फ इनके मैं बता रहा हूं ना, इमरान खान ऑक्सफोर्ड यूनि, एक मिनट, इमरान खान ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ है, उसको ये छिचोरपन नहीं आते। ये इसके साथ जो शहबाज गिल फलाना ये सारे गुर्जे हैं, फवाद चौधरी और ये जितने भी इसका चौहान वहान है, ये हैं सारे। अबे तबा मामा ये बोले इमरान खान भाई ये करते हैं, चोर चोर के नारे लगवाते हैं, ये इनका है यार। एक बंदा ऑक्स, एक मिनट, एक बंदा, एक बंदा ऑक्सफोर्ड से पढ़ के आया, अंग्रेजी है, गोरा एलिट क्लास है, गोरा उसकी सोच है, वो कभी ये करवाएगा कि बारिश आता है तो बारिश, ये कॉमेडी उसको किसी ने सिखाई होगी, किसी ने बोला होगा कि सर आवाम को ये पसंद है, आप ये छिचोरपन करें। एडवाइजर ही बोलेगा ना, ये तकरीर कोई ना कोई पॉइंटर्स बना के देता है या नहीं देता? आप मुझे एडवाइजर ही करेगा ना यार। एक बंदा ऑक्सफोर्ड से पढ़ के आ रहा है, जब तक वो कराची में कोई लालू खेत में ना चला जाए या फिर वो कोई ऐसी ऐसी जगह ना चले जाए जहां पर इस तरह बात होती है अबे तबा जानी मामी तामी, तभी तो वो करेगा। ये सिखा कौन रहा है उसे बातें? ऑक्सफोर्ड से सीख के आया वो क्या?
मैं यही तो कह रहा हूं कि मदीना का इंसिडेंट तो कभी एक्सेप्ट हो गए नहीं। इसने जो जो लोग शामिल हैं उल्टा लटकाओ उन्हें, उन्हें मैं तो कहता हूं उल्टा लटका के उन्हें साइड कराओ बिल्कुल। यार इतनी हुर्मत, इतनी हुर्मत, मैं तो हैरान हो गया था। और मैं बता रहा हूँ इमरान खान को फंसाने के लिए, जलील करने के लिए सारी ये प्लानिंग हो रही होती है, जानबूझ के करवाते हैं ताकि इमरान खान पे टोपी है कि इमरान खान ने प्लान की। अरे भाई वो ऑक्सफोर्ड से पढ़ के आया, गोरी सोच है उसका, वो ये नहीं सोचता। ये शायद के जो एडवाइजर है जिन्होंने मरवा दिया उसको। क्या बात है, आप इमरान खान के अगेंस्ट जा रहे हैं? ये अगेंस्ट जा रहा हूँ। इतने जाहिल है, मैं कह रहा हूँ उसके एडवाइजर चेंज करने की जरूरत है, वो कह रहे हैं इमरान खान के अगेंस्ट जा रहे हो। कितने जाहिल गवार हैं। अबे तुम लोग कमेंट सेक्शन से कभी निकले नहीं हो, मैं धरनों में जाके टाइम लगा के आया हुआ हूँ, बकवास कर कह रहे हैं इमरान खान के अगेंस्ट जा रहे हैं। अबे चमाट मारे अनपढ़ जाहिल फॉलोअर्स हैं। टेक्नोलॉजी मूवमेंट तो आएगी आएगी भाई। तो मैं कह तो रहा हूं कि भाई मदीना मक्का में जो हुआ, जितने किया उसको लटकाओ, मुझे ये ये क्यों भेज रहे हो, वहां जो हुआ वो गलत हुआ, तो मैंने कब बोला सही हुआ है? भाई मैं आपसे अभी कह रहा हूं, हमारा फोकस है पाकिस्तान की इकोनॉमी। शहबाज शरीफ क्या कर रहे हैं, इमरान खान क्या कर रहे हैं, लीस्ट कंसर्न। इनसे हमें काम लेना है क्योंकि ये फैन फॉलोइंग इनकी बनी हुई है, वो अगर नहीं लेंगे तो हमारा काम ख़राब हो जाएगा। आए बताएं इनको यहाँ पर। एनीवेज, तो जितने लोग ज्वाइन कर रहे हैं जी बहुत ज़बरदस्त बात है। इंशाल्लाह फिर आपसे।